हेलो दोस्तों, तो चलिए आपका जो है यहाँ पे Yaadsakti Batch, जहाँ पे आज डिस्कस करने चले हम income from other sources. Income from other sources आपका चैप्टर आज हम ख़त्म कर देते हैं, जहाँ पे कॉन्सेप्ट प्लस क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे जिस तरीके से हम अभी तक पढ़ाते आ रहे हैं। ठीक है, काफ़ी सारे वीडियोस प्रोवाइड कर दिए और उसमें आप ऐड कर लीजिए यहाँ पे Income From Other Sources आज आपका ख़त्म कर देते हैं। चलिए सबसे पहले तो आप जो है लेटेस्ट रिकैप्चुलेट में आ जाइए। ठीक है, लेटेस्ट रिकैप्चुलेट में आ जाइए और वहाँ यहाँ से डिस्कस करते हैं हम अपना चैप्टर। ठीक है, इसमें सारे पॉइंट कवर है? नहीं, सारे पॉइंट कवर नहीं है, कुछ ऐसे पॉइंट है जो इसमें कवर नहीं है लेकिन वो क्वेश्चन के साथ कवर हो जा रहे हैं। ठीक है, क्वेश्चन के साथ हमने डिस्कस कर लेंगे। ठीक है, तो हम वहाँ पे क्वेश्चन के साथ आपके डिस्कशन हो जाएगी। आइए सबसे पहले तो यहाँ पे देखिए कि जो आपकी Income From Other Sources में कौन कौन सी इनकम टैक्सेबल होगी। सबसे पहले तो यहाँ पे जनरल बातें कर दी है, एकदम सिंपल बात कर दी है कि अगर पिछले जितने भी हेड है, ठीक है, उसमें अगर आपकी इनकम चार्जेबल नहीं है, टैक्सेबल नहीं है, तो सीधी सी बात है वो इनकम जो है यहाँ पे Income From Other Sources में टैक्सेबल हो जाएगी। क्लियर है। दूसरे हेड में जो है इनकम टैक्सेबल नहीं है वो यहाँ पे आपकी टैक्सेबिलिटी आ जाएगी। ठीक है, अब यहाँ पे कुछ ऐसी बात करी गई है कि जो इनकम जो है आपकी अदर सोर्स में आनी ही आनी है, मतलब कि ये जो नेम डिस्कस कर रहे हैं वो यहाँ पे ही चार्जेबिलिटी होगी। ठीक है, जैसे कि इन डिविडेंड इनकम, अगर आप किसी भी तरीके की डिविडेंड इनकम कमा रहे हैं सिंपली वो अदर सोर्स के अंदर ही चार्जेबल होगी और कहीं नहीं। ठीक है, और कहीं नहीं। इसके बाद कैजुअल इनकम अगर आप जो है यहाँ पे कमा रहे हैं, कैजुअल इनकम अगर आप इनकम कमा रहे हैं तो कैजुअल इनकम भी सीधी सीधी आपकी जो है अदर सोर्स के अंदर टैक्सेबल होगी और अदर सोर्स के अंदर फ्लैट थर्टी परसेंट के हिसाब से टैक्सेबल हो जाएगी। कैजुअल इनकम मीन्स आपकी जो है लॉटरी है, पजल है, रेस है, ठीक है, वहाँ से जो भी आपकी विनिंग होती है, जो अमाउंट मिलता है वो सारा का सारा अमाउंट जो है अदर सोर्स के अंदर टैक्सेबल हो जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पे ध्यान रखना है, अब यहाँ पे ध्यान रखना कि यहाँ पे किस तरीके से टैक्सेबिलिटी होती है। अगर आपकी कोई कैजुअल इनकम है, ठीक है, कैजुअल इनकम है तो सिंपली आपका जो है यहाँ पे थर्टी परसेंट टैक्स लगता है और यहाँ पे प्लस फोर परसेंट अलग से जो education, health and education tax है वो लगता है। ठीक है, और उसके बाद जो है आपकी अमाउंट यहाँ पे आती है। ठीक है, तो ये आपका जो है हर एक यहाँ पे हर एक चीज़ पे जो है थर्टी परसेंट लगेगा। याद रहे यहाँ पे किसी भी तरीके का जो है आपको यहाँ पे एक्सपेंस अलाउ नहीं है, मतलब कि कैजुअल इनकम कमाने के लिए कोई भी किसी भी तरीके का आप एक्सपेंस करते हैं, एक्सपेंडिचर करते हैं, तो वो एक्सपेंडिचर आपको यहाँ पे अलाउ नहीं करा जाएगा। ठीक है, किसी भी तरीके का एक्सपेंडिचर, किसी भी तरीके का डिडक्शन अलाउ नहीं है, आपको थर्टी परसेंट टैक्स पे करना ही करना है। ठीक है, कैजुअल इनकम में किसी भी तरीके का आपको जो है कुछ भी प्रोवाइड नहीं किया जाता है। अब यहाँ पे ध्यान से देखना, अब यहाँ पे बात करते हैं गिफ्ट, गिफ्ट की। ठीक है, अगर आप गिफ्ट रिसीव कर रहे हैं, तो उसकी किस तरीके से टैक्सेबिलिटी होगी। देखिए, गिफ्ट या तो एग्जेम्प्ट होगा या टैक्सेबल होगा। एग्जेम्प्ट होगा तो तो कोई दिक्कत नहीं है, और टैक्सेबल होगा तो सिंपली वो टैक्सेबल होगा आपका Income From Other Sources के अंदर, ठीक है। Income From Other Sources के अंदर वो टैक्सेबल हो जाएगा, ठीक है जी। अब यहाँ पे बात करते हैं कि किस तरीके के गिफ्ट हो सकते हैं। तो यहाँ पे सिंपली समझिए, यहाँ पे सिंपली समझिए किस तरीके से गिफ्ट हो सकते हैं। सबसे पहला जो सिंपल हम जो जनरल सोचते हैं उस तरीके का गिफ्ट, कौन सा गिफ्ट? मनी गिफ्ट। मतलब कि आपको पूरे साल में, ठीक है, पूरे ईयर में आपको जो है फिफ्टी थाउजेंड से ज़्यादा ज़्यादा अगर गिफ्ट नहीं मिला है कैश, यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ किसकी, कैश गिफ्ट की। कैश गिफ्ट आपको फिफ्टी थाउजेंड से ज़्यादा नहीं मिला है पूरे साल में तो आपका वो एग्जेम्प्ट है। अगर फिफ्टी थाउजेंड से ज़्यादा जे मिला, ठीक है, मान लीजिए फिफ्टी थाउजेंड वन रुपीज़ मिला, फिफ्टी थाउजेंड आपको वन रुपीज़ मिला, तो ये पूरा ही टैक्सेबल हो जाएगा, ये पूरा अमाउंट टैक्सेबल हो जाएगा। फिफ्टी थाउजेंड से जितना यहाँ पे आगे गया उतना नहीं, पूरा टैक्सेबल, फुल टी फुल्ली टैक्सेबल यहाँ पे अमाउंट हो जाएगा, ठीक है। तो फिफ्टी थाउजेंड तक अगर अमाउंट है तो नॉट टैक्सेबल, एग्जेम्प्ट है। फिफ्टी थाउजेंड से ज़्यादा गया तो फुल्ली टैक्सेबल, ठीक है, अगर मनी रिसीव हुआ है तो। अब यहाँ पे बात करते हैं प्रॉपर्टी की। तो प्रॉपर्टी दो तरीके की हो सकती है, या तो मूवेबल प्रॉपर्टी हो सकती है, इमूवेबल प्रॉपर्टी हो सकती है, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले बात करते हैं मूवेबल प्रॉपर्टी विदाउट कंसिडरेशन, मतलब कि आपने कोई भी खर्चा नहीं किया, आपको फ्री में प्रॉपर्टी मिली है। मूवेबल प्रॉपर्टी मीन्स आपको जो है ये मूवेबल प्रॉपर्टी में क्या क्या इंक्लूड होता है, तो मूवेबल प्रॉपर्टी में जो जो चीज़ें इंक्लूड होती है वो चीज़ें आप जो है कैपिटल गेन जो चैप्टर है वहाँ पे पढ़ते हैं। बेसिकली यहाँ पे जो है मेनली आप जो है काफ़ी सारे ऐसे पॉइंट देखेंगे जो कैपिटल गेन के अंदर आपके कवर होते हैं। अब यहाँ पे देखिए कि मूवेबल असेट में, मूवेबल प्रॉपर्टी में आपकी कौन-कौन सी असेट जो है यहाँ पे इंक्लूड होगी। तो यहाँ पे देखिएगा मूवेबल प्रॉपर्टी में आपकी ज्वेलरी, आर्कोलॉजिकल कलेक्शन, ड्राइंग, ठीक है, archaeological collection, drawing, painting, sculpture, any work of art, ठीक है, और बुलियन। बुलियन मीन्स ये बुलियन जो है वो ज्वेलरी का ही पार्ट होता है। बुलियन का मतलब होता है रो गोल्ड, ठीक है, रो गोल्ड। तो ये सारी चीज़ें, ये सारी चीज़ें आपकी मूवेबल प्रॉपर्टी के अंदर आएगी। इसके अलावा कोई चीज़ है तो वो अदर सोर्स के अंदर नहीं आएगी, ठीक है। इन चीज़ की ही बात कर रहे हैं, अदर सोर्स के अंदर मतलब कि ये गिफ्ट की डेफिनेशन में नहीं आएगी, ठीक है। तो गिफ्ट की डेफिनेशन में जो जो चीज़ें बताई, ज्वेलरी है, आर्कोलॉजिकल कलेक्शन है, तो ये सारी चीज़ें जो है आपकी मूवेबल प्रॉपर्टी है। और मूवेबल प्रॉपर्टी अगर आपको जो है, अगर आपको जो है विदाउट कंसिडरेशन रिसीव हो रही है, विदाउट कंसिडरेशन अगर आपको रिसीव हो रही है, तो सिंपली आपको यहाँ पे, सिंपली आपको यहाँ पे फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ का फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ तक का जो है आपका एग्जेम्पशन मिलता है। मतलब कि अगर आपकी जो है जो प्रॉपर्टी है, ठीक है, मूवेबल प्रॉपर्टी है, उसकी आपको फेयर वैल्यू लेनी है और फेयर वैल्यू जो है वो फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ से एक्सीड नहीं करनी चाहिए। अगर फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ से एक्सीड कर गई तो पूरे का पूरा आपका जो है यहाँ पे इसका अमाउंट है वो टैक्सेबल हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखना है, यहाँ पे मूवेबल प्रॉपर्टी है उसके लिए fair value, fair market value ली गई है और इमूवेबल प्रॉपर्टी की बात करते हैं तो वहाँ पे स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू ली गई है, ठीक है। तो यहाँ पे बस इतना ही डिफरेंस है, बाकी सब कुछ सेम है। देखिए movable property without consideration receive हो रहा है, आपको सिंपली लेना है फेयर मार्केट वैल्यू जो आपको देखना है फिफ्टी थाउजेंड से एक्सीड हो रहा है या फिर नहीं, ठीक है। फिफ्टी थाउजेंड से एक्सीड हो गया टैक्सेबल है, फिफ्टी थाउजेंड से एक्सीड नहीं हो रहा है एग्जेम्प्ट है, कोई दिक्कत नहीं, कोई टैक्स नहीं है, ठीक है। इमूवेबल प्रॉपर्टी की बात करूँ विदाउट कंसिडरेशन स्टैम्प वैल्यू आपको देखनी है प्रॉपर्टी की, ये जो प्रॉपर्टी आपको रिसीव हुई है विदाउट कंसिडरेशन उसकी स्टैम्प वैल्यू देखनी है, क्या वो स्टैम्प वैल्यू फिफ्टी थाउजेंड से एक्सीड हो रही है, अगर हो रही है तो टैक्सेबल है यहाँ पे अदर सोर्स के अंदर। अगर एक्सीड नहीं हो रही, एक्सीड नहीं हो रही है तो सिंपली वो एग्जेम्प्ट है, क्लियर है, सिंपली वो एग्जेम्प्ट है। अब बात करते हैं ऐसी प्रॉपर्टी की जहाँ पे इनएडिक्वेट कंसिडरेशन आपने दिया है, मतलब कि अगर कोई प्रॉपर्टी है जिसकी वैल्यू है, वैल्यू है मान लीजिए थ्री लाख रुपीज़, जिसकी वैल्यू थ्री लाख रुपीज़ है, लेकिन आपने जो है उसके लिए पेमेंट वन लाख रुपीज़ ही करा है, वन लाख रुपीज़ में आपको जो है वो अमाउंट, वो प्रॉपर्टी रिसीव हो गई, तो इसे हम कहते हैं इनएडिक्वेट कंसिडरेशन। मतलब कि थ्री लाख की प्रॉपर्टी आपको वन लाख में प्रोवाइड कर दी गई है, तो ये इनएडिक्वेट कंसिडरेशन है। और अगर इनएडिक्वेट कंसिडरेशन आपको रिसीव, इनएडिक्वेट कंसिडरेशन पे प्रॉपर्टी आपको रिसीव हो जाती है तो सिंपली वो अदर सोर्स के अंदर टैक्सेबल हो जाएगी। तो अदर सोर्स के अंदर यहाँ पे इमूवेबल प्रॉपर्टी और मूवेबल प्रॉपर्टी दो तरीके की हो सकती है, ठीक है। इनएडिक्वेट कंसिडरेशन में दो तरीके की प्रॉपर्टी है, मूवेबल और इमूवेबल। अब मूवेबल प्रॉपर्टी में देखो, अब मूवेबल प्रॉपर्टी में देखो, मूवेबल प्रॉपर्टी में किस तरीके से, मूवेबल प्रॉपर्टी में सिंपली आपको देखना है कि जो आपने मूवेबल प्रॉपर्टी कंसिडरेशन या इनएडिक्वेट कंसिडरेशन पे परचेस करी है वो कंसिडरेशन आपने कितना पे किया है और प्लस फेयर मार्केट वैल्यू, उस वैल्यू की जो उस प्रॉपर्टी की फेयर मार्केट वैल्यू कितनी है, ठीक है। Fair market value and consideration जो आपने पे किया, ये दोनों को आपको डिफरेंस लेना है, ये दोनों का आपको जो है क्या लेना है, डिफरेंस, ये दोनों का डिफरेंस देखना है। ये डिफरेंस जो है फिफ्टी थाउजेंड से एक्सीड नहीं करना चाहिए। अगर फिफ्टी थाउजेंड से एक्सीड कर गया तो ये अदर सोर्स के अंदर टैक्सेबल हो जाएगा। अगर फिफ्टी थाउजेंड से एक्सीड नहीं कर रहा है तो सिंपली वो एग्जेम्प्ट है, कोई टैक्सेबिलिटी नहीं आएगी, क्लियर है। इसके बाद इमूवेबल प्रॉपर्टी इनएडिक्वेट कंसिडरेशन है, इमूवेबल प्रॉपर्टी इनएडिक्वेट कंसिडरेशन है तो सिंपली आपको जो है यहाँ पे जो कंसिडरेशन पे किया और स्टैम्प ड्यूटी उसका डिफरेंस लेना है। यहाँ पे जो है मूवेबल प्रॉपर्टी में याद रखिए, मूवेबल प्रॉपर्टी में आपको फेयर वैल्यू को जो है इंपॉर्टेंस दिया गया है, इमूवेबल प्रॉपर्टी में जो है आपको स्टैम्प ड्यूटी को जो है इंपॉर्टेंस दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करते थे, फेयर वैल्यू और कंसिडरेशन का डिफरेंस लेते थे, यहाँ पे स्टैम्प ड्यूटी और कंसिडरेशन का डिफरेंस लेना है। लेकिन यहाँ पे देखिए मूवेबल प्रॉपर्टी में सिर्फ और सिर्फ फिफ्टी थाउजेंड ही देखा जाता था, यहाँ पे दो चीज़ें देखी जाएगी, फिफ्टी थाउजेंड और टेन परसेंट ऑफ कंसिडरेशन, इन दोनों में से जो हायर है वो आपको लेना है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको जो है ये मिटा देते हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको जो है सिंपली यहाँ पे देखो, सबसे पहले तो आपको जो है क्या करना है, स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू और जो आपने कंसिडरेशन पे किया उसका डिफरेंस ले लेना है, ठीक है, उसका डिफरेंस ले लेना है और आपको यहाँ पे सिंपली इसे कंपेयर करना है, इसे कंपेयर करना है और हायर लेना है, ठीक है। कंपेयर किससे करोगे, फिफ्टी थाउजेंड और ten percent of consideration, fifty thousand और टेन परसेंट ऑफ कंसिडरेशन, ये रहा ये वाला फिफ्टी थाउजेंड और ten percent of consideration simply आपको यहाँ पे लेना है हायर, इन दोनों में से आपको हायर लेना है और ये हायर जो है वो आपकी लिमिट बन जाएगी। इस लिमिट से ज़्यादा गया तो सिंपली टैक्सेबल हो जाएगा, इस लिमिट के अंदर है तो एग्जेम्प्ट है, ठीक है। यहाँ पे फॉर एग्जांपल अगर मान लिया जाए कि आपकी जो है स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू जो है वो टू लाख रुपीज़ है, ठीक है, और कंसिडरेशन आपने पे किया वन लाख, तो यहाँ पे आपका डिफरेंस कितना आ रहा है, वन लाख, ठीक है, वन लाख आपका डिफरेंस आ रहा है। अब यहाँ पे देखिए कंसिडरेशन का टेन परसेंट, कंसिडरेशन आपने कितना पे किया, वन लाख रुपीज़, तो वन लाख रुपीज़ का टेन परसेंट यहाँ पे लेना है, मतलब कि टेन थाउजेंड, ठीक है, और आपको फिफ्टी थाउजेंड की जो आपकी लिमिट है, इन दोनों में से हायर लेना है, इन दोनों में से हायर लेना है, तो हायर कौन सा है, फिफ्टी थाउजेंड, ये आपकी लिमिट हो गई, ये फिफ्टी थाउजेंड, ये हायर अमाउंट जो है आपकी लिमिट हो गई है, इस लिमिट से ज़्यादा नहीं जाना चाहिए, ठीक है। तो इस लिमिट से ज़्यादा आपका डिफरेंस जा रहा है, हाँ जी, डिफरेंस तो वन लाख है, तो सीधे सीधे ये वन लाख जो आपका बेनिफिट है वो टैक्सेबल हो जाएगा। क्लियर है। अब यहाँ पे एक छोटी सी अमेंडमेंट है, लेकिन छोटी सी है लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, छोटी सी है लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे जो हम टेन परसेंट लेते हैं, ये जो टेन परसेंट लेते हैं ये ट्वेंटी परसेंट कर दिया जाएगा। कब ये ट्वेंटी परसेंट कब कर दिया जाएगा, जब आपका यहाँ पे ये जो आपकी इमूवेबल प्रॉपर्टी, इमूवेबल प्रॉपर्टी है वो रेसिडेंशियल यूनिट है, ठीक है। बेसिकली ये बिल्डर लोगों के लिए जो है यहाँ पे ये सेक्शन लाया गया है, ये अमेंडमेंट लाई गई है, ठीक है। रेसिडेंशियल यूनिट है, ठीक है, रेसिडेंशियल यूनिट है जो आपको यहाँ पे दी गई है। टाइम लिमिट है आपकी ट्वेल्व नवंबर टू थाउजेंड ट्वेंटी से थर्टीन जून 2021। ये डेट याद रखना, ये डेट के बीच में अगर यहाँ पे आपकी आती है तो ही आपको जो है यहाँ पे ट्वेंटी परसेंट लेना है। इस डेट के अलावा कोई भी है तो फिर आपको जो है ट्वेंटी परसेंट नहीं लेना है, ठीक है। ये डेट के अंदर आपको जो है देखना है, यहाँ पे आपको देखना है कि क्या वो जो आपकी इमूवेबल प्रॉपर्टी है वो रेसिडेंशियल यूनिट है, ठीक है। यहाँ पे दो तीन चीज़ें देखनी है। सबसे पहला तो आपने देखा रेसिडेंशियल यूनिट है, ठीक है। आपको सबसे पहले आपने क्या देखा, आपने देखा रेसिडेंशियल यूनिट है। दूसरा पॉइंट आपने देखा कि वो आपका फर्स्ट टाइम अलॉटमेंट होना चाहिए न, समझ में आया? फर्स्ट टाइम अलॉटमेंट होना चाहिए। फर्स्ट टाइम अलॉटमेंट का मतलब क्या है? फर्स्ट टाइम अलॉटमेंट का मतलब है कि वो जो रेसिडेंशियल यूनिट है उसमें सबसे पहले सबसे पहले आप ही रहने गए हैं, ठीक है, सबसे पहले आपको ही अलॉट किया गया है, फर्स्ट टाइम यहाँ पे आपका अलॉटमेंट होना चाहिए। और तीसरा पॉइंट है आपका डेट, ट्वेल्व नवंबर, ट्वेल्व नवंबर ट्वेंटी से लेके टू, यहाँ पे आपको जो है ट्वेल्व नवंबर ट्वेंटी से लेके थर्टींथ जून टू थाउजेंड ट्वेंटी वन, ठीक है। तो ये आपको तीन पॉइंट याद रखने हैं। अगर ये तीन पॉइंट आपके जो है सेटिस्फेक्शन होते हैं तो सिंपली आपको जो है यहाँ पे ऊपर जो टेन परसेंट दिया जाता था उसके बदले ट्वेंटी परसेंट ऑफ कंसिडरेशन लेना है। मतलब कि यहाँ पे आपको जो टेन थाउजेंड आया था यहाँ पे ट्वेंटी परसेंट ले लेना है, ठीक है, कंसिडरेशन का ट्वेंटी परसेंट ले लेना है। क्लियर है? तो ये सिंपली ये जो आपकी प्रोविजन है वो पीजीबीपी में भी पढ़ते हैं और यहाँ पे भी पढ़ते हैं, ठीक है। पीजीबीपी में भी आपको जो है यहाँ पे है, ठीक है। पीजीबीपी में क्यों लागू होगा? क्योंकि यहाँ पे कहा गया है कि ये जो रेसिडेंशियल यूनिट है वो स्टॉक इन ट्रेड के हिसाब से होना चाहिए। मैंने कहा ना बिल्डर लोगों के लिए, बिल्डर लोगों का यहाँ पे ये तो ट्रेड ही होता है, ठीक है। तो बिल्डर लोगों के लिए यहाँ पे ला गया, लिया, लिया गया है कि यहाँ पे जो है स्टॉक इन ट्रेड है, मतलब कि ये रेसिडेंशियल यूनिट खरीदने का और बनाने का और बेचने का काम है, तो सिंपली ये आपका यहाँ पे प्रोविजन अप्लाई हो जाएगा, ट्वेंटी परसेंट आप ले सकते हैं, ठीक है। ट्वेंटी परसेंट लेने से होगा क्या, आपकी लिमिट थोड़ी सी बढ़ जाएगी, आपको जो है अच्छा बेनिफिट रहेगा थोड़ा सा, ठीक है, टैक्स पेमेंट में बेनिफिट हो सकता है। इसके बाद यहाँ पे आइए कि कुछ ऐसी यहाँ पे चीज़ें हैं, कुछ ऐसी चीज़ें हैं जहाँ पे आपका जो है किसी भी तरीके से अगर अमाउंट रिसीव होता है तो किसी भी तरीके से वो टैक्सेबिलिटी अराइज नहीं होगी। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर आपको जो है रिलेटिव के पास से, रिलेटिव के पास से कुछ भी अमाउंट, कुछ भी गिफ्ट रिसीव हुआ है, कितना भी अमाउंट हो, वन लाख, टू लाख, वन करोड़, फोर करोड़, ठीक है, एग्जेम्प्ट है, एग्जेम्प्ट है, ठीक है। यहाँ पे तो मैंने आपको कहा कि मनी रिसीव हुई है फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ की, अगर वो मनी रिसीव हुई है रिलेटिव के पास से, रिलेटिव के पास से अगर अमाउंट रिसीव हुई है वो एग्जेम्प्ट है, वहाँ पे आपको ये लिमिट नहीं देखनी, वहाँ पे आपको लिमिट नहीं देखनी है, वहाँ पे आपको लिमिट नहीं देखनी है, वो एग्जेम्प्ट है, ठीक है। तो यहाँ पे सिंपली एक चीज़ मैं लिखा दूँ कि अगर आपको जो है अमाउंट गिफ्ट जो है रिसीव हो रही है जहाँ पे एम्प्लॉयर, ठीक है, एम्प्लॉयर और एम्प्लॉई, ठीक है, एम्प्लॉई का रिलेशन है, तो वहाँ पे आपका जो है लिमिट होता है फाइव थाउजेंड। याद रखिएगा, अगर एम्प्लॉयर एम्प्लॉय का रिलेशनशिप है, अगर वहाँ पे गिफ्ट दे रहा दिया जा रहा है तो वहाँ पे फाइव थाउजेंड तक का एग्जेम्पशन है, जो आप सैलरी चैप्टर में पढ़ते हैं, यहाँ पे नहीं है। सैलरी चैप्टर में आप पढ़ते हैं वहाँ पे पढ़ेंगे हम, ठीक है। अगर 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 रिलेटिव के अलावा कोई भी आपको गिफ्ट मिल रहा है, ठीक है, गिफ्ट मिल रहा है, रिलेटिव के अलावा किसी भी तरीके से गिफ्ट मिल रहा है तो वहाँ पे आपकी एग्जम्पशन देखने को मिलती है फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ की, ठीक है, जो यहाँ पे हमने पढ़ा। अगर आपको जो है रिलेटिव के पास से, रिलेटिव के पास से कोई गिफ्ट रिसीव होता है, ठीक है, रिलेटिव के पास से आपको जो है गिफ्ट रिसीव होता है तो सिंपली गिफ्ट रिसीव होता है तो सिंपली आपका जो है वो चीज़ एग्जेम्प्ट है, कोई भी टैक्सेबिलिटी अराइज नहीं होने वाली। क्लियर है? तो ये चीज़ याद रखिएगा, ये चीज़ याद रखिएगा, जो यहाँ पे लिखवा रहा हूँ आपको भी लिखना है, जैसे कि मैं प्रीवियस वीडियो में बोलता आ रहा हूँ। तो सिंपली मैंने यहाँ पे कहा, ये समझ में आया कि रिलेटिव के पास से कुछ भी अमाउंट रिसीव हुआ है वो टैक्सेबल नहीं है। अब यहाँ पे सेकंड चीज़ यहाँ पे देखना कि अगर आपका मैरिज है, ठीक है, मैरिज की बात कर रहा हूँ, मैरिज एनिवर्सरी की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं मैरिज की बात कर रहा हूँ। अगर ओकेशन है मैरिज का तो वहाँ पे अगर आपको जो है इंडिविजुअल को जिसकी मैरिज है उसको जो भी गिफ्ट रिसीव होता है वो एग्जेम्प्ट है, उसको जो गिफ्ट रिसीव होता है वो एग्जेम्प्ट है, याद रखिएगा। यहाँ पे मैं ये बात कर रहा हूँ कि उसको गिफ्ट रिसीव होता है वो एग्जेम्प्ट है, ठीक है। यहाँ पे जैसे कि मैं बात करूँ कि आपका जो है मैरिज है, जिस इंडिविजुअल का मैरिज है, मतलब कि मान लीजिए जो भी मैरिज है, यहाँ पे सेल्फ और नाम नहीं लिखता हूँ, सेल्फ और स्पाउस, ठीक है, ये मैरिज है, तो यहाँ पे, यहाँ पे जो है इन दोनों को जो गिफ्ट रिसीव होगा, इन दोनों को जो गिफ्ट रिसीव होगा वो सिंपली आपका एग्जेम्प्ट है, ठीक है, वो सिंपली आपका एग्जेम्प्ट है जो गिफ्ट रिसीव होगा, जितना भी अमाउंट, अमाउंट से कोई लेने देना नहीं। लेकिन इनके जो है पेरेंट्स, इनके पेरेंट्स को कोई रिसीव होता है यहाँ पे अमाउंट या फिर कोई गिफ्ट, तो वो तो सीधे सीधे टैक्सेबल हो जाएगा, ठीक है, वो सीधे सीधे टैक्सेबल हो जाएगा, उन्हें तो वो फिफ्टी थाउजेंड वाली लिमिट देख लेनी है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे आपका जो है मैरिज है, आपका मैरिज है, ठीक है, तो अगर आपको कोई अमाउंट रिसीव हो रहा है, कोई गिफ्ट रिसीव हो रहा है, वो सिंपली एग्जेम्प्ट है, यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, ओके जी। और रिलेटिव की डेफिनेशन में यहाँ पे ऊपर जो बताया मैंने कि रिलेटिव के पास से जो भी अमाउंट रिसीव होता है वो एग्जेम्प्ट होता है, तो रिलेटिव की डेफिनेशन में क्या आएगा, तो रिलेटिव की डेफिनेशन में ये भी मैं आपको बता दूँ, रिलेटिव की डेफिनेशन में जो है आपका यहाँ पे देख सकते हैं, रिलेटिव की डेफिनेशन में जो जो आएंगे, यहाँ पे आपको रिलेटिव की डेफिनेशन बताई गई है कि रिलेटिव में कौन कौन आएगा। तो रिलेटिव में सबसे पहले स्पाउस, ठीक है, brother sister, brother sister of spouse, मतलब कि जो ब्रदर सिस्टर है उनके स्पाउस, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे कहा गया है कि ब्रदर सिस्टर जो है यहाँ पे उनके पेरेंट्स, ठीक है। इसके बाद लीनियर और डिसेंडेंट, ठीक है, एसेंडेंट और डिसेंडेंट मतलब कि आगे पीछे के यहाँ पे जो भी रिलेशनशिप है, ठीक है, इंडिविजुअल के और स्पाउस के, स्पाउस के मतलब कि इंडिविजुअल के पेरेंट्स, स्पाउस के पेरेंट्स, ठीक है, इंडिविजुअल के तो यहाँ पे पेरेंट्स, मामा मामी, ठीक है, फूफा, सबको यहाँ पे इंक्लूड करा गया है। स्पाउस में यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ जो है स्पाउस के ब्रदर, सिस्टर और पेरेंट्स को इंक्लूड करा गया है, ठीक है। इंडिविजुअल जो है यहाँ पे उनके जो है यहाँ पे उनके जो है यहाँ पे हर एक चीज़, मतलब कि यहाँ पे मामा मामी जितने भी है उनको ऐड करा गया है। हाँ, मामा मामी से आगे नहीं जाएंगे, मतलब कि उनके सन है तो वो नहीं, ठीक है, मामा मामी तक ही रही है, फूफा फूफी तक ही रही है, ठीक है, वहाँ तक ही रहना है। इसके बाद अगर स्पाउस है तो स्पाउस के लिए सिर्फ और सिर्फ पेरेंट्स, ब्रदर, सिस्टर, ओके जी, यहाँ पे ये बात करी गई है। तो सिंपली ये तो सिंपल था जो चीज़ आपको समझ में आती है। इसके बाद यहाँ पे जो है नेक्स्ट पॉइंट की बात करें तो नेक्स्ट पॉइंट की बात करें तो यहाँ पे देखिए, अगर मैरिज की बात कर दी, ठीक है, मैरिज की बात कर दी, अगर इनहेरिटेंस आपको जो है विल, अगर इनहेरिटेंस will मतलब कि आपको पता ही है ना विल, आजकल झगड़ा इसीलिए होता है, ठीक है, घर में झगड़ा किस लिए होता है, विल के लिए। तो विल के हिसाब से आपको कोई अमाउंट मिस रिसीव हो रही है, will receive हो रहा है तो सिंपली वो एग्जेम्प्ट है, कोई दिक्कत नहीं है। लोकल अथॉरिटी के पास से आपको कोई अमाउंट रिसीव हो रहा है, एग्जेम्प्ट है, ठीक है। या फिर आपका जो है अमाउंट कहीं पे रिसीव हो रहा है, आपका जो है पेयर जो है डेथ डोनर है या फिर पेयर है डेथ हो चुका है, ठीक है, और कंप्ले मतलब कि उनके जो पेयर जो आपका यहाँ पे डोनर है उनकी डेथ हुई और उनके ही उनके लिए, ठीक है, उनके लिए आपका जो है कंटेम्पशन कंटेम्पलेशन जो आपको रिसीव होता है वो अमाउंट आपका एग्जेम्प्ट है, वहाँ पे कोई आपका टैक्सेबिलिटी नहीं होता है, ठीक है जी। इसके बाद लोकल अथॉरिटी कह दिया, अगर यहाँ पे यूनिवर्सिटी है, ठीक है, एजुकेशन इंस्टीट्यूट है तो वहाँ पे सिंपली आपका जो है एग्जेम्प्ट होगा। ट्रस्ट है, ट्रस्ट है एग्जेम्प्ट एग्जेम्प्ट होगा, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे जो है ध्यान रखना, सेक्शन 47 में जितने भी ट्रांसफ़र दिए गए, मतलब कि सेक्शन 47 में दिया क्या है, सेक्शन 47 में दिया है कि अगर आप जो है गुड्स को या फिर कुछ भी चीज़ें हैं उसे ट्रांसफ़र करते हैं तो उसे ट्रांसफ़र नहीं माना जाएगा, ऐसी यहाँ पे चीज़ें दी रखी है। कहाँ पे, सेक्शन 47। ये सेक्शन 47 कहाँ है, सेक्शन 47 है आपका कैपिटल गेन में, ठीक है। तो ये चीज़ वहाँ पे पढ़ते हैं कि उसे ट्रांसफ़र नहीं माना जाएगा और ट्रांसफ़र नहीं माना जाएगा, सीधी सी बात है टैक्सेबिलिटी अराइज नहीं होगी। ट्रस्ट के पास से आपको कुछ भी रिसीव होता है एग्जेम्प्ट है, ठीक है जी। और ये चीज़ें आपकी, ये तो मई 23 के लिए है, चलिए ओके जी। यहाँ पे इसके बाद आ जाइए यहाँ पे कि ऐसी यहाँ पे चीज़ें जो चार्जेबल है इन दिस हेड, मतलब कि इस हेड के अंदर चार्जेबल है। सबसे पहले तो शेयर्स की बात करूँ, अगर शेयर्स आपको रिसीव हुआ है क्लोजली हेल्ड कंपनी, मतलब कि अदर देन वो जो पब्लिक सब्सटेंशियल इंटरेस्ट होता है ना वो नहीं है, तो उसे हम कहते हैं closely held company, basically private company, unlisted company, ठीक है, वो है क्लोजली आपकी हेल्ड कंपनी, ठीक है। अगर वहाँ से आपको जो है वहाँ से अमाउंट आप जो है शेयर्स इशू हुए, ठीक है, और शेयर्स इशू हुए, आपने जो कंसिडरेशन है वो आपने एक्सेस पेमेंट किया है तो आपका टैक्सेबिलिटी हो जाएगा यहाँ पे टैक्सेबल, ठीक है जी। इसके बाद ये ये चीज़ें जो है आपको सिर्फ और सिर्फ सुननी है, ठीक है, इसके लिए स्पेसिफिकली क्वेश्चन है।
ओके जी, एनहेंस कंपनसेशन के हिसाब से कोई इंटरेस्ट रिसीव हुआ है टैक्सेबल हो जाएगा। एनहेंस कंपनसेशन मीन्स आपकी जो गवर्नमेंट है वो आपकी जो प्रॉपर्टी है वो कंपलसरी एक्वायर कर देती है और कंपलसरी एक्वायर करने के बदले में जो है आपको कंपनसेशन देती है, एनहेंस कंपनसेशन देती है, तो वो सिंपली जो है आपका यहाँ पे इंटरेस्ट रिसीव होता है तो इंटरेस्ट टैक्सेबल हो जाएगा। ठीक है जी, इंटरेस्ट जो है टैक्सेबल हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे याद रहे टैक्सेबिलिटी जो है किस तरीके से होती है, फिफ्टी परसेंट टैक्सेबिलिटी होती है, मतलब कि फिफ्टी परसेंट एग्जेम्प्ट हो जाता है। ठीक है, फिफ्टी परसेंट आपका एग्जेम्प्ट हो जाता है। ये बेसिकली दूसरे चैप्टर का रिलेट करता है, यहाँ पे नहीं है। ठीक है, ये डिडक्शन है, सीजी है, वहाँ से अदर सोर्सेज तो सिर्फ और सिर्फ एक छोटा सा टॉपिक है। बेसिकली यहाँ पे जितने भी पॉइंट है वो सिर्फ और सिर्फ दूसरे हेड के हैं या फिर डिडक्शन टीडीएस वगैरह के हैं। ठीक है, इसके बाद यहाँ पे एडवांस मनी आप रिसीव करते हैं। एडवांस मनी किसी भी तरीके से रिसीव होती है तो सिंपली आपको यहाँ पे एक चार्ट देखना है, एडवांस मनी रिसीव होती है, सीजी में आप टॉपिक पढ़ते हैं। ठीक है, मैंने कहा ना सारे टॉपिक जो है दूसरे हेड के ही है, बाकी अदर हेड जो है आपका अदर सोर्स जो है वो बहुत ही छोटा चैप्टर है। यहाँ पे देखिए एडवांस मनी अगर आप रिसीव करते हैं फर्स्ट अप्रैल 2040 से पहले, फर्स्ट अप्रैल 2040 से पहले अगर एडवांस मनी रिसीव करते हैं तो सिंपली आपका जो फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन होता है उसमें से ये एडवांस मनी जो है आपको माइनस कर देनी है। ये एडवांस मनी आपको जो है माइनस कर देनी है अगर आपका जो है एडवांस रिसीव हुआ है फर्स्ट अप्रैल 2000 से पहले। ठीक है, फर्स्ट अप्रैल 2000 की फर्स्ट अप्रैल 2014 के बाद अगर आपको एडवांस रिसीव हुआ है, ठीक है, इससे पहले रिसीव हुआ है तो सिंपली माइनस करना है, अगर इसके बाद रिसीव हुआ है तो सिंपली आपको करना है वो सारा का सारा अमाउंट एडवांस मनी का सिंपली आपको जो है टैक्सेबल करना है कहाँ पे, अदर सोर्स के अंदर। तो ये इसी की बात कर रहा है, ये ये पार्ट की बात करी जा रही है यहाँ पे। आप यहाँ पे देख सकते हैं advance is receive and forfeited on और आफ्टर कब है, फर्स्ट अप्रैल 2014, मतलब कि एडवांस मनी जो आपने फॉरफिट करी है वो अगर आपकी जो है यहाँ पे फर्स्ट अप्रैल 2014 के बाद है, ठीक है, फर्स्ट अप्रैल 2014 या फिर उसके बाद है, सिंपली यहाँ पे टैक्सेबल हो जाएगा। बेसिकली सीजी में आपको डिटेल में पढ़ना है इस टॉपिक को, यहाँ पे नहीं। ओके जी, इसके बाद यहाँ पे ये छोड़ दीजिए, यहाँ पे आ जाइए। डिडक्शन कहाँ पे अलो होगा, आपको डिडक्शन अलो कहाँ कहाँ होगा ये यहाँ पे बात करी गई सेक्शन 57 में, सेक्शन याद नहीं करने हैं। यहाँ पे सिंपली देखिए, सबसे पहले तो डिडक्शन डिविडेंड की बात करें, अगर कोई डिविडेंड इनकम हो रही है कहाँ से, म्यूचुअल फंड है या फिर कोई स्पेसिफिक कंपनी है, ठीक है, स्पेसिफाइड कंपनी है, वहाँ से अगर आपको डिविडेंड रिसीव हो रहा है तो सिंपली आपको यहाँ पे देखना है, सिंपली आपको यहाँ पे देखना है कि जो डिविडेंड है, ये जो डिविडेंड आपको रिसीव हो रहा है वो डिविडेंड के लिए क्या आपने कोई लोन ले रखी थी। देखिए डिविडेंड आपको जो है यहाँ पे ये बता दूँ कि डिविडेंड के लिए डिविडेंड के लिए कोई भी एक्सपेंडिचर, कोई भी एक्सपेंडिचर अलाउेबल नहीं है, मतलब कि कोई भी एक्सपेंडिचर आप जो है इसमें से माइनस नहीं कर सकते, ठीक है। डिविडेंड पूरे का पूरा आपका टैक्सेबल होता है, कोई भी यहाँ पे एक्सपेंस आपको जो है माइनस करने को नहीं मिलते, सिवाय एक, एक सिर्फ और सिर्फ अलाउेबल है। कौन सा? अगर ये डिविडेंड कमाने के लिए कोई आपने लोन ले रखी थी, फॉर एग्जांपल एक एग्जांपल देते हैं, अगर आपने इक्विटी शेयर्स परचेस करने के लिए, इक्विटी शेयर्स परचेस करने के लिए, ठीक है, लोन ले रखी थी और उस लोन से, उस लोन के अमाउंट से इक्विटी शेयर आपने परचेस करा और उसमें से आपको जो है डिविडेंड रिसीव हो रहा है, तो यहाँ पे सिंपली आपका जो है यहाँ पे आपको जो है डिडक्शन मिलेगा, लोन लिया था इस वजह से, ठीक है। बेसिकली डिविडेंड पे कोई आपको डिडक्शन नहीं मिलता है, ठीक, ठीक है। बाकी यहाँ पे लोन ले रखा है तो उसके लिए यहाँ पे डिडक्शन दे रखा है कौन सा, आपको सिंपली करना क्या है, आपको सिंपली यहाँ पे करना है कि 20% ऑफ इनकम, आपकी जितनी भी इनकम है उसका 20% आपको ले लेना है, ठीक है, 20% ले लेना है। और यहाँ पे देखना है कि लोन का जो इंटरेस्ट आपका जो है एक्सपेंस है, इंटरेस्ट एक्सपेंस है, वो 20% से ज़्यादा एक्सीड नहीं करना चाहिए। अगर एक्सीड कर जाता है तो फिर आपका वो टैक्सेबल है, ट्वेंटी थाउ-, ट्वेंटी परसेंट से एक्सीड नहीं करता है, 20% तक है, डिडक्टेबल है, ठीक है। इसका क्वेश्चन यहाँ पे देखने होते हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको बेसिकली अभी कुछ समझ में नहीं आ रहा, अभी का सिर्फ और सिर्फ आप सुन रहे हैं, ठीक है। क्वेश्चन आएंगे, क्वेश्चन देखेंगे, ओके। और बेसिकली ये तो टॉपिक है ही नहीं, अदर सोर्स के है ही नहीं, डिडक्शन में पढ़ते हैं, सीजी में पढ़ते हैं, पीजीबीपी में है, ठीक है। यहाँ पे क्वेश्चन के साथ आपको देखने को मिलते हैं। तो एक बार पूरा टैक्स कंप्लीट होगा, ये सारे टॉपिक्स का क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। तो बेफिक्र रहिए, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपको जो है, अगर आपको जो है यहाँ पे, आप आ जाइए, कमीशन जो है रेम्यूनरेशन आपको जो है कोई मिलता है, ठीक है, तो यहाँ पे आपका सिंपली वो तो एग्जेम्प्ट आपका डिविडेंड मिलता है, एग्जेम्प्ट नहीं होता है, डिविडेंड मिलता है सिंपली आपको। यहाँ पे जो मेन बात करनी थी ये पीएफ में, ठीक है, पीएफ है, आरपीएफ है, एसपीएफ है, जो आप सैलरी में पढ़ते हैं। अगर आप जो है वहाँ पे आप अपना कंट्रीब्यूशन कर रहे हैं, चाहे वो एम्प्लॉयर है एम्प्लॉय है, हर एक को जो है यहाँ पे डिडक्शन मिलता है। ये डिडक्शन चैप्टर में पढ़ना है और आरपीएफ एसपीएफ के बारे में सैलरी में पढ़ना है, ठीक है। तो ये दोनों टॉपिक जो है वहाँ से रिलेट करते हैं। जो मेन टॉपिक है यहाँ पे आइए, यहाँ पे आए हैं मेन टॉपिक आपके, यहाँ पे मेन टॉपिक फैमिली पेंशन। अगर फैमिली पेंशन आपका जो है अमाउंट है तो फैमिली पेंशन पूरे का पूरा टैक्सेबल होता है, डिडक्शन आपको मिलेगा, जी हाँ मिलेगा। आपको लोअर ऑफ लेना है 33.33% ऑफ सच इनकम, जो भी आपकी इनकम है वो इनकम की, जो भी ये इनकम में रिसीव हुई है, इनकम की 33.33% लेना है और 15,000 दोनों में से जो लोअर है वो अमाउंट आपका जो है डिडक्टेबल है, बाकी का रिमेनिंग अमाउंट आपको टैक्स पे करना होगा, ठीक है।
अगर आपको जो है कंपनसेशन रिसीव हो रहा है, ये मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया फिफ्टी परसेंट टैक्सेबल होता है, ऑलरेडी यहाँ पे मैंने आपको बता दिया, ठीक है, कि आपको कंपनसेशन या फिर एनहेंस कंपनसेशन रिसीव हो रहा है, ठीक है, तो उसका जो इंटरेस्ट होता है, इंटरेस्ट पे आपको जो है फिफ्टी परसेंट इंटरेस्ट एग्जेम्प्ट होता है, फिफ्टी परसेंट टैक्सेबल, ठीक है, फिफ्टी परसेंट डिडक्टेबल होता है, फिफ्टी परसेंट टैक्सेबल। अब यहाँ पे आपको जो है ऐसी बातें कही गई है कि जहाँ पे डिडक्शन मिलेगा ही नहीं, मतलब कि मिलना ही नहीं है। अगर आपने पर्सनल एक्सपेंस किए है, खुद के एक्सपेंस किए है, ठीक है, खुद के लिए एक्सपेंस किए है, तो यहाँ पे कोई भी तरीके का डिडक्शन नहीं मिलना है, ठीक है। इसके बाद अगर आपने अगर आपने जो है आउटसाइड इंडिया किसी को पेमेंट करा है और टीडीएस नहीं काटा तो आपको जो है डिडक्शन नहीं मिलेगा। टीडीएस टीडीएस काटो, डिडक्शन ले जाओ, सिस्टम यहाँ पे यही है, ठीक है। सैलरी के बारे में यहाँ पे वही बात करिए, अगर सैलरी आउटसाइड इंडिया दी है, टीडीएस नहीं काटा तो डिडक्शन नहीं मिलेगा, टीडीएस काटो डिडक्शन ले जाओ। क्या कहा मैंने, टीडीएस काटो डिडक्शन ले जाओ, हाँ जी। इसके बाद अगर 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 यहाँ पे जो है अगर यहाँ पे जो है आपने कोई एक्सपेंस करा है, ठीक है, कोई एक्सपेंडिचर करा है जिसकी आप जो है इंफॉर्मेशन प्रोवाइड ही नहीं कर पा रहे हो, मतलब कि उसका यहाँ पे जो है आप ब्रीफ रिव्यू रीज़न जो है आप प्रोवाइड नहीं कर पा रहे हो किसी असेसिंग ऑफिसर को, ठीक है, तो यहाँ पे सिंपली आपका जो है वहाँ पे डिडक्शन नहीं मिलेगा, वो आपको पूरे का पूरा टैक्सेबल हो जाएगा। मतलब कि आप टैक्स छुपाने की कोशिश कर रहे हो, सीधी बात करूँ तो टैक्स छुपाने की कोशिश कर रहे हो, मतलब कि उसका रीज़न आपको जो है कुछ भी नहीं बताना है, ठीक है, एक्सपेंडिचर कर रहे हो उसका रीज़न नहीं बता रहे हो, कोई पेमेंट नहीं कर रहे हो, ठीक है, तो सिंपली आपको जो है उस पर डिडक्शन नहीं मिलेगा। अब यहाँ पे जो मेन पॉइंट है, मेन मेन पॉइंट जो है वो मैं आपको बताता चल रहा हूँ, ठीक है, जो मेन पॉइंट नहीं है वहाँ पे डिडक्शन, वहाँ पे डिस्कशन नहीं कर रहा हूँ, ठीक है, ये मेन पॉइंट इस चैप्टर के हिसाब से नहीं है, ठीक है। यहाँ पे जो मैंने आपको बताया कि ये जो पॉइंट है, ये जो पॉइंट है इस चैप्टर के हिसाब से मेन पॉइंट नहीं है, बाकी तो यहाँ पे डिडक्शन चैप्टर में ये पॉइंट आपको फिर से पढ़ने हैं तो वहाँ पे इंपॉर्टेंट हो जाएगा, वहाँ पे क्वेश्चन भी देखने को मिलेगा जी। अगर एक दिन में, एक दिन में एक व्यक्ति को, एक पर्सन को, ठीक है, एक दिन में एक पर्सन को टेन थाउजेंड रुपीज़ से अगर ज़्यादा पेमेंट कर देते हो तो डिडक्शन नहीं मिलेगा। अगर एक दिन में एक पर्सन को टेन थाउजेंड रुपीज़ से ज़्यादा पेमेंट कर दिया तो डिडक्शन नहीं मिलेगा। अगर ये पेमेंट जो है केस में है, ठीक है, केस में है या फिर अदर देन जो आपके यहाँ पे स्पेसिफाइड मोड है, अगर उसके अलावा आपने पेमेंट कर दिया डिडक्शन नहीं मिलेगा। मतलब कि केस है, ठीक है, केस है या फिर अदर देन यहाँ पे स्पेसिफाइड मोड जो कहा गया है उसके अलावा पेमेंट कर दिया दस हज़ार से ज़्यादा, आपको डिडक्शन नहीं मिलेगा, ठीक है। अगर आपने जो है ये टेन थाउजेंड से ज़्यादा पेमेंट किया और वो पेमेंट Account pay cheque, draft, ECS, ठीक है, debit card, bank card, electronic mode, NEFT, RTGS, IMPS, UPI, Bhim Aadhaar pay, इससे किया है, टेन थाउजेंड से ज़्यादा पेमेंट किया है और इन इन स्पेसिफाइड मोड से किया है, डिडक्शन आपको मिल जाएगा। इसके अलावा किसी से पेमेंट किया टेन थाउजेंड से ज़्यादा, डिडक्शन नहीं मिलेगा, बिल्कुल भी डिडक्शन नहीं मिलेगा, ठीक है, पूरा का पूरा अमाउंट टैक्सेबल हो जाएगा। इसके अलावा कोई भी आपकी जो है, जो आपकी कैजुअल इनकम है, ठीक है, कैजुअल इनकम जैसे कि लॉटरी है, कार्ड गेम है, ठीक है, रेस है, तो वहाँ पे अगर आपकी कोई इनकम रिसीव होती है तो डिडक्शन नहीं मिलता, वो मैंने पहले ही बता दिया आपको, पहले ही बता दिया कि कोई डिडक्शन नहीं मिलता। उसके बाद वहाँ पे जो है आपकी अगर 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 आप जो है यहाँ पे किसी रेसिडेंट को रेसिडेंट को पेमेंट कर रहे हो, ठीक है, रेसिडेंट को पेमेंट कर रहे हो जहाँ पे टीडीएस आप काटना भूल गए, टीडीएस नहीं काटा, ठीक है, टीडीएस नहीं काटा, थर्टी परसेंट आपका टैक्सेबल आपका जो है अमाउंट, थर्टी परसेंट आपकी जो यहाँ पे अमाउंट है वो डिसअलाउ हो जाएगी, मतलब कि थर्टी परसेंट पे आपको डिस जो डिडक्शन मिलना था वो डिसअलाउ हो जाएगा। ये बेसिकली टीडीएस चैप्टर में पढ़ना है आपको डिटेल में, ठीक है। और दूसरी बात, अगर आप जो है यही पेमेंट किसी नॉन रेसिडेंट को कर रहे थे और वहाँ पे आपने टीडीएस नहीं काटा, टीडीएस नहीं काटा, हंड्रेड परसेंट आपकी डिसअलाउ हो जाएगी, मतलब कि कोई डिडक्शन आपको नहीं मिलेगा अगर टीडीएस नहीं काटा तो, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ये चीज़ देखनी होती है, ठीक है। ये बेसिकली टीडीएस, टीडीएस, टीसीएस चैप्टर से रिलेट करता है। अब आ जाइए इलस्ट्रेशन वन से, और जो जो कॉन्सेप्ट यहाँ पे कवर नहीं हुए वो हम जो है इसी के साथ कवर करेंगे। इलस्ट्रेशन नंबर वन, आइए इलस्ट्रेशन नंबर वन, ये आपका जो है फास्टेक बैच, मतलब कि आपका जो है फास्ट रिवीजन बैच है, ठीक है। तो यहाँ पे ज़्यादा डिस्कशन नहीं करेंगे, जो आपका मेन पॉइंट है वो बता दूंगा, काम ख़त्म। यहाँ पे क्वेश्चन में कहा गया है कि एक राहुल है एंड रेसिडेंशियल, यहाँ पे रेसिडेंट है, इंडियन रेसिडेंट है। कहा गया कि 28% उनकी होल्डिंग है कंपनी में और फाइव लाख रुपीज़ का इन कंपनी में से, इस कंपनी में से उन्होंने लोन लिया है। राहुल ने फाइव लाख रुपीज़ का जो यहाँ पे लोन लिया है फाइव लाख रुपीज़ का, कहाँ से? कंपनी से, और वो कंपनी में जो है राहुल की 28% इक्विटी शेयर की होल्डिंग है, ठीक है। अब यहाँ पे कहा गया ये जो कंपनी है ना उसका जो एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट है वो फोर लाख रुपीज़ है। अब यहाँ पे कहा गया, नीचे क्वेश्चन पूछा गया कि is the amount of loan, जो ये लोन लिया गया है फाइव लाख रुपीज़ का, taxable as a deemed dividend if the company is, uh, is a company in which public are substantially interested. तो देखिए इससे रिलेटेड यहाँ पे कॉन्सेप्ट ज़्यादा नहीं आया था, तो यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, यहाँ पे आपको बता दूँ कि इस क्वेश्चन से रिलेटेड आपको कॉन्सेप्ट बता दूं कि आपका अगर कंपनी में, आपका अगर कंपनी में जो है टेन परसेंट से ज़्यादा होल्डिंग है, कितने परसेंट से, टेन परसेंट से ज़्यादा होल्डिंग है, ठीक है, टेन परसेंट से ज़्यादा होल्डिंग है, ठीक है, टेन परसेंट से ज़्यादा होल्डिंग है। और आपको यहाँ पे देखना है, और आपको यहाँ पे देखना है कि जो कंपनी है, जो कंपनी है वो आपकी यहाँ पे क्लोजली रिलेट, जो मैंने आपको वर्ड बताया था, ठीक है, अभी अभी पढ़ाया था वहाँ पे, मतलब कि क्लोजली, मतलब कि यहाँ पे होता है आपकी प्राइवेट कंपनी है, प्राइवेट कंपनी है, ठीक है, प्राइवेट कंपनी है या फिर अनलिस्टेड कंपनी है। मतलब कि सीधी बात करूँ तो जिनका यहाँ पे पब्लिक से कोई लेना देना नहीं है, पब्लिक से इन लेना देना नहीं है, पब्लिक सब्सटेंशियल इंटरेस्ट नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर ये आपकी जो है क्राइटेरिया पूरी होती है तो सिंपली आपका जो है अमाउंट, अमाउंट जो है आपका जो है डीम्ड डिविडेंड, डीम्ड डिविडेंड जो है मान लिया जाएगा, डीम्ड डिविडेंड जो है मान लिया जाएगा। लेकिन ये deemed dividend up to, up to accumulated, accumulated profit तक, ठीक है, एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट से ज़्यादा ज़्यादा अमाउंट जो है डीम्ड डिविडेंड नहीं माना जा सकता। मतलब देखो, मतलब यहाँ पे सबसे पहले कहा गया आपका यहाँ पे लोन आपने कितना लिया है, फाइव लाख रुपीज़ का, लेकिन कंपनी के पास एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट है कितना, फोर लाख रुपीज़, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहली कंडीशन देखो, सबसे पहली कंडीशन आपकी टेन परसेंट से ज़्यादा होल्डिंग होनी चाहिए, है, हाँ जी है, ट्वेंटी एट परसेंट है, टेन परसेंट तो ऑब्वियसली ज़्यादा है, ठीक है, टेन परसेंट से आपकी यहाँ पे होल्डिंग ज़्यादा है। इसके बाद सेकेंड पॉइंट देखो कि ये कंपनी जो है वो प्राइवेट, मतलब कि सब्सटें-, पब्लिक सब्सटेंशियल इंटरेस्ट नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे क्वेश्चन में पहले कहा कि पब्लिक सब्सटेंशियल इंटरेस्ट है, अगर पब्लिक सब्सटेंशियल इंटरेस्ट है तो कोई भी अमाउंट जो है डीम्ड डिविडेंड नहीं माना जा सकता। हमारी दोनों क्राइटेरिया फुलफिल होनी चाहिए। अगर फुलफिल नहीं हो रही है तो सिंपली आपको यहाँ पे लिख देना है कि आपका जो है कोई भी ये लोन अमाउंट डीम्ड डिविडेंड नहीं माना जा सकता बिकॉज ऑफ आपका यहाँ पे पब्लिक सब्सटेंशियल इंटरेस्ट देखने को मिलता है, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन भी पूछ लिया, what would be your answer, leading company जो है वो प्राइवेट लिमिटेड कंपनी होगी। अगर प्राइवेट लिमिटेड कंपनी होगी तो यह हमारा दोनों पॉइंट सब जो है यहाँ पे फुलफिल हो रहा है, टेन परसेंट से ज़्यादा होल्डिंग है और प्राइवेट कंपनी है, ठीक है, प्राइवेट कंपनी है और टेन परसेंट से ज़्यादा होल्डिंग है, तो प्र-, सीधी बात है। तो यहाँ पे मैंने कहा कि जितना भी अमाउंट है वो आपका डीम्ड डिविडेंड मान लिया जाएगा, लेकिन वो अमाउंट जो है एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट से ज़्यादा नहीं जाना चाहिए। तो यहाँ पे कितना अमाउंट है, फाइव लाख, पूरा डीम्ड डिविडेंड मान लिया जाएगा। लेकिन एक चीज़ देखना कि ये अमाउंट जो है वो एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट से एक्सीड नहीं करना चाहिए, ठीक है। तो फाइव लाख रुपीज़ को डीम्ड डिविडेंड मान लेते, लेकिन आपके पास कंपनी के पास एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट है कितना, फोर लाख रुपीज़, तो सिर्फ और सिर्फ फोर लाख रुपीज़ को है जो है डीम्ड डिविडेंड मानेंगे, फोर लाख रुपीज़ को आप डीम डिविडेंड मानेंगे। क्लियर है? ओके, तो यहाँ पे सॉल्यूशन में भी आप देख सकते हैं कि फाइव लाख रुपीज़ की आपने हालांकि लोन ली है, लेकिन फोर लाख रुपीज़ को ही आप जो है डीम डिविडेंड मानेंगे, उससे ज़्यादा डीम डिविडेंड मान ही नहीं सकते हो। ठीक है, इसके बाद जल्दी से आप आ जाइए यहाँ पे इलस्ट्रेशन नंबर टू पे। इलस्ट्रेशन नंबर टू पे चलिए, यहाँ पे कहा गया मिस्टर ए जो है डीलर है। मिस्टर ए कौन है? डीलर है। किसके है? शेयर्स के। ठीक है, शेयर्स के डीलर है। तो याद रखिए अगर मिस्टर ए शेयर्स की कोई यहाँ पे ट्रांजैक्शन करते हैं तो उनका यहाँ पे उनके लिए जो ट्रांजैक्शन है वो पीजीबीपी में टैक्सेबल होगा। ठीक है, यहाँ पे टैक्सेबल नहीं होगा। याद रखिए स्टॉक इन ट्रेड का अगर आप ट्रांजैक्शन कर रहे हो, तो स्टॉक इन ट्रेड का ट्रांजैक्शन कर रहे हो तो पीजीबीपी में टैक्सेबल होता है। ठीक है, तो यहाँ पे देखते हैं कि किस तरीके के ट्रांजैक्शन है। यहाँ पे कहा है कि मिस्टर ए ने क्या करा है, जो डीलर है शेयर्स के, वो विदाउट कंसिडरेशन मिस्टर बी को कुछ दे रहे हैं। जो मिस्टर बी कौन है? उनके फ्रेंड है। ठीक है, सबसे पहले दिया कैश गिफ्ट सेवेंटी फाइव थाउजेंड। मैंने अभी अभी बताया, अगर कैश गिफ्ट दे रहे हो, कैश गिफ्ट दे रहे हो फिफ्टी थाउजेंड से एक्सीड कर गया, सिंपली वो आपका फुल्ली फुल्ली टैक्सेबल होगा। ठीक है, तो यहाँ पे वो तो चीज़ है क्लियर है, फिफ्टी थाउजेंड से अगर एक्सीड कर गए तो वो फुल्ली टैक्सेबल हो जाएगा। क्लियर है, फुल्ली टैक्सेबल है। इसके बाद बुलियन, मूवेबल असेट, मैंने आपको बताया था मूवेबल प्रॉपर्टी में बुलियन भी आता है। ठीक है, तो बुलियन आपको कहा गया है कि आपको free of cost, no consideration, ठीक है, आपको यहाँ पे दिया गया है, जिसकी फेयर मार्केट वैल्यू कितनी है, सिक्सटी थाउजेंड। फेयर मार्केट वैल्यू कितनी है, सिक्सटी थाउजेंड। अब मैंने आपको पढ़ाया था मूवेबल प्रॉपर्टी अगर विदाउट कंसिडरेशन रिसीव हो रही है, अगर विदाउट कंसिडरेशन रिसीव हो रही है तो सिंपली आपको जो है उसकी फेयर वैल्यू, फेयर वैल्यू देखनी है। फेयर वैल्यू फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ से, फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ से एक्सीड नहीं करनी चाहिए। अगर एक्सीड करती है टैक्सेबल हो जाएगा अदर हेड के अंदर, अगर एक्सीड कर गई सिंपली टैक्सेबल हो जाएगा। ठीक है, सावधान सावधान, सिक्सटी थाउजेंड हो गई टैक्सेबल हो गया। इसके बाद यहाँ पे कहा कि plot of land, plot of land at Faridabad, आपको जो है स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू जिसकी है, stamp duty value which is five lakh rupees on the date. अब mister B has a purchase the land in April two thousand nine. यहाँ पे कहा गया है कि आपको जो है लैंड मिली है, ठीक है, लैंड मिली है तो सिंपली आपको जो है यहाँ पे कौन सी प्रोविजन होगी, सिंपली प्रोविजन कौन सी होगी, प्रोविजन होगी यहाँ पे सिंपली आपको जो है यहाँ पे देखना है, सिंपली प्रोविजन कौन सी होगी, इमूवेबल प्रॉपर्टी की। इमूवेबल प्रॉपर्टी आपको जो है रिसीव हो रही है विदाउट कंसिडरेशन। अगर immovable property without consideration receive होती है तो हमने क्या पढ़ा था, stamp duty value, stamp duty value fifty thousand rupees से, फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ से एक्सीड नहीं करनी चाहिए, और अगर एक्सीड करती है तो सिंपली टैक्सेबल हो जाएगा। तो स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू कितनी है, फाइव लाख रुपीज़, पूरा टैक्सेबल हो जाएगा। फिफ्टी थाउजेंड से एक्सीड कर गया तो पूरे का पूरा अमाउंट टैक्सेबल हो जाएगा, ठीक है जी, क्लियर है। इसके बाद यहाँ पे आइए मिस्टर ए जो आपके शेयर डीलर है, ठीक है, डीलर ऑफ शेयर है, तो यहाँ पे कहा गया कि मिस्टर ए ने जो है परचेज करा from his friend C, mister C के पास से कुछ परचेज करा है, क्या है परचेज करा है यहाँ पे शेयर्स। तो देखिए मिस्टर ए डीलर है शेयर्स के और शेयर्स परचेज कर रहे हैं, तो सिंपली ये कहाँ पे जाएगा, ये पीजीबीपी में आ जाएगा, यहाँ पे नहीं आएगा। स्टॉक इन ट्रेड की बातें हैं तो पीजीबीपी में जाओ, यहाँ पे नहीं, ठीक है। यहाँ पे कहा गया कि वन थाउजेंड शेयर्स जो है यहाँ पे, अ, एक्स लिमिटेड के फोर हंड्रेड रुपीज़ के हिसाब से आपने जो है परचेज करे हैं, उसको कहा गया है कि आपने जो है यहाँ पे फेयर वैल्यू, जिसकी फेयर वैल्यू सिक्स हंड्रेड रुपीज़ थी, आपने फोर हंड्रेड में परचेज कर लिया, मतलब कि इनएडिक्वेट कंसिडरेशन है, इनएडिक्वेट कंसिडरेशन है यहाँ पे कहा गया है। तो सिंपली आपको प्रॉफिट कितना हुआ, जितना भी यहाँ पे फ़ायदा होता है, जितना भी यहाँ पे फ़ायदा होता है वो आपका सिंपली टैक्सेबल होता है। तो सिक्स हंड्रेड के शेयर्स फोर हंड्रेड में मिल गए, मतलब कि पर शेयर, पर शेयर आपको फ़ायदा कितना हुआ, पर शेयर आपका फ़ायदा हुआ है टू हंड्रेड रुपीज़ का। टोटल शेयर है कितने, टोटल शेयर है कितने, टोटल शेयर आपने कितने परचेज करे हैं, वन थाउजेंड शेयर्स, यहाँ पे है वन थाउजेंड शेयर्स, आपने वन थाउजेंड शेयर्स परचेज करे हैं, कितने के हिसाब से, टू हंड्रेड के हिसाब से आपको प्रॉफिट हुआ है। तो वन थाउजेंड इंटू टू हंड्रेड करो, वन थाउजेंड इंटू टू हंड्रेड कितना आया, two lakh rupees. Two lakh rupees आपका टैक्सेबल होता है, लेकिन यहाँ पे नहीं, कहाँ पे, पीजीबीपी में, क्योंकि यहाँ पे अगर आप स्टॉक इन ट्रेड की बात कर रहे हो तो पीजीबीपी में जाओ, यहाँ पे कोई टैक्सेबिलिटी नहीं आएगी, पीजीबीपी में जाओ, ठीक है। तो ये टू लाख लेके आप जो है कहाँ जाएंगे, पीजीबीपी में, यहाँ पे कोई यहाँ पे आपको लेने देना नहीं है। तो सिंपली यहाँ पे आप देख लीजिए कि जो आपका डिफरेंस है, मतलब कि जो आपका प्रॉफिट है वो आपका टैक्सेबल तो है, लेकिन यहाँ पे नहीं, ये जो आपका अदर आपका सोर्स है यहाँ पे आपकी टैक्सेबिलिटी नहीं आएगी। इसके बाद यहाँ पे देखिए कि फर्दर फर्स्ट नवंबर को क्या हुआ, mister A took possession of property, property यहाँ पे पोजीशन ले रहे हैं किसकी, ऑफिस बिल्डिंग के लिए। Book by him two year ago, two year back जो है उन्होंने यह बुक करी थी कितने में, ट्वेंटी लाख रुपीज़ में। अब ट्वेंटी लाख रुपीज़ में यहाँ पे बुक करी थी, stamp duty value of the property as on first November two thousand twenty two. जब आपने यहाँ पे ये बुक करी थी उस टाइम पे ये स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू कितनी थी, थर्टी टू लाख। आपने बुक कितने में कर ली, ट्वेंटी लाख में, ठीक है जी। और कहा गया है कि date on the date of booking was twenty three lakh, twenty three lakh rupees चल रहा था, आपने ट्वेंटी लाख में बुकिंग कर दी, जहाँ पे आपकी जो वैल्यू थी स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू वो थर्टी टू लाख थी, ठीक है। He had paid rupees one lakh by account payee cheque, account payee cheque मतलब कि आपने जो है प्रिस्क्राइब मोड में आपने पेमेंट किया है, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे इमूवेबल प्रॉपर्टी की बात कर रहे हैं, ठीक है। और मिस्टर ए के लिए ये स्टॉक इन ट्रेड तो है नहीं, मिस्टर ए तो सेल्स के डीलर है और यहाँ पे प्रॉपर्टी की बात कर रही है, तो सीधी सी बात है ये जो है यहीं पे टैक्सेबल होगा, ठीक है। अब इमूवेबल प्रॉपर्टी है और आपने जो है यहाँ पे देखा जाए तो जिसकी stamp duty value twenty three lakh rupees थी, स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू कितनी थी यहाँ पे थर्टी टू लाख थी, ट्वेंटी लाख रुपीज़ में आपको बुकिंग मिल गया, ठीक है। बुकिंग की वैल्यू ट्वेंटी थ्री लाख थी, जहाँ पे स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू थर्टी टू लाख थी और आपने ट्वेंटी लाख रुपीज़ में आपने बुक कर दिया, मतलब कि इनएडिक्वेट कंसिडरेशन है।
इन एडिक्वेट कंसिडरेशन है इमूवेबल प्रॉपर्टी का। तो मैंने आपको बताया था अगर इन इन आपका जो है इन एडिक्वेट कंसिडरेशन है इमूवेबल प्रॉपर्टी का, तो सिंपली आपको देखना है, क्या देखना है, स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू और कंसिडरेशन, उन दोनों को आपका जो है डिफरेंस लेना है, उन दोनों का क्या करना है, डिफरेंस लेना है। और ये डिफरेंस जो है, ये डिफरेंस जो है किससे एक्सीड नहीं करना चाहिए, एक्सीड नहीं करना चाहिए फिफ्टी थाउजेंड और ten percent of consideration, ten percent of consideration, इन दोनों का जो है हायर, इस अमाउंट की आप लिमिट मान लीजिए, इस अमाउंट को आप लिमिट मान लीजिए, इससे ज़्यादा जो है आपका, इससे ज़्यादा अमाउंट जो है अगर आपका वो डिफरेंस जो है इससे ज़्यादा गया तो वो डिफरेंस जो है वो पूरे का पूरा टैक्सेबल हो जाएगा। तो यहाँ पे सिंपली मुझे बताइए कि कितना डिफरेंस है और कहाँ पे है। तो यहाँ पे ट्वेंटी थ्री लाख की बुकिंग थी, ट्वेंटी लाख में आपकी हो गई, ट्वेंटी थ्री लाख की बुकिंग थी, ट्वेंटी लाख में हो गई, तो मतलब कि आपका डिफरेंस कितना है यहाँ पे, डिफरेंस मुझे बताओ डिफरेंस कितना है, डिफरेंस आपका है ट्वेंटी थ्री माइनस ट्वेंटी लाख, मतलब कि थ्री लाख का डिफरेंस है, ठीक है। अब ये जो है वो लिमिट से एक्सीड कर गया है तो पूरा टैक्सेबल होगा, वरना नहीं, ठीक है। लिमिट हम देख लेते हैं क्या है, लिमिट मैंने आपको बता दी, लिमिट क्या है, लिमिट आपकी है फिफ्टी थाउजेंड और, और टेन परसेंट ऑफ, और टेन परसेंट ऑफ कंसिडरेशन। तो टेन परसेंट कंसिडरेशन कितना है, कंसिडरेशन कितना है ट्वेंटी लाख, कंसिडरेशन आपने पेमेंट कितना किया है ट्वेंटी लाख, तो ट्वेंटी लाख का आपको जो है सिंपली टेन परसेंट आपको, तो यहाँ पे आपका ट्वेंटी लाख का टेन परसेंट मतलब कि टू लाख अमाउंट आ रहा है, ठीक है। तो इनमें से आपका जो है यहाँ पे कितना अमाउंट आ रहा है, ये टू लाख रुपीज़। तो ये दोनों में से तो हायर लेना होता है, हायर आपकी लिमिट हो जाएगी। तो फिफ्टी थाउजेंड और टू लाख, हायर कौन सा है two lakh, two lakh is your limit, ठीक है। टू लाख रुपीज़ हमारी लिमिट है, इससे ज़्यादा नहीं जाना है। तो आप तो गए हैं, थ्री लाख रुपीज़ आपने कर दिया तो पूरे का पूरा टैक्सेबल हो जाएगा, टैक्सेबल। टू लाख से ज़्यादा नहीं जाना था, आप गए हैं, मतलब कि आपका डिफरेंस थ्री लाख रुपीज़ है, तो पूरे का पूरा थ्री लाख आपका टैक्सेबल हो जाएगा, ठीक है जी। तो यहाँ पे आप देख लीजिए पूरे का पूरा यहाँ पे आपको थ्री लाख रुपीज़ दिख रहा है। इसके बाद आप आ जाइए यहाँ पे, अच्छा ये पीजीबीपी आपका जो है कंसिडरेशन आपका यहाँ पे आगे भी कोई क्वेश्चन है क्या? जी हाँ जी, अच्छा हुआ याद आ गया। चलो यहाँ पे कहा गया कि फर्स्ट मार्च को जो है हमने ये जो प्लॉट, ये जो फ्री में मिला था हमें, ठीक है, जिसकी स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू कितनी थी फाइव लाख रुपीज़, ये हमने बेच दिया। मतलब कि यहाँ पे जो है सेवन लाख रुपीज़ में ये प्लॉट हमने सेल कर दिया। अगर सेवन लाख रुपीज़ में अगर आप प्लॉट सेंड कर, सेल कर रहे हो, ठीक है, तो सिंपली यहाँ पे आपका जो है other Sources के अंदर टैक्सेबिलिटी नहीं आएगी, ये आएगी कैपिटल गेन में, ठीक है। लैंड बिल्डिंग वगैरह जो आप सेल करते हो और जो आपकी स्टॉक इन ट्रेड नहीं है, ठीक है, आप उसका बिजनेस नहीं करते हो, लैंड बिल्डिंग सेल करना आपका बिजनेस नहीं है, तो सिंपली लैंड एंड बिल्डिंग अगर आप सेल करते हो तो आपका वो टैक्सेबल होगा कैपिटल गेन में, ठीक है। लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म आपको देख लेना है। यहाँ पे ट्वेंटी थ्री में आपने जो है सेल किया है, वो आपने परचेज कब किया था, यहाँ पे आपको मिला था कब, मिला था कब, यहाँ पे आपको जो है यहाँ पे मिला था 2022 में, मतलब कि शॉर्ट टर्म है, ठीक है, विद इन ईयर आपने जो है सेल कर दिया है, तो ये शॉर्ट टर्म है। तो सिंपली ये चीज़ें जो है शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म ये सीजी में पढ़ाएंगे, ठीक है, सीजी में आप जो है पढ़ेंगे। तो यहाँ पे सेवन लाख रुपीज़ आपका जो है यहाँ पे सिंपली आपका सोल्ड किया है, जिसकी कंसिडरेशन कितनी थी फाइव लाख रुपीज़। प्रॉफिट कितना हुआ, प्रॉफिट पे आपका टैक्सेबिलिटी आ जाएगी, तो प्रॉफिट आपका हुआ five, seven lakh minus five lakh, two lakh, two lakh आपका जो है कहाँ पे सीजी में कैपिटल गेन में आपका टैक्सेबल हो जाएगा। क्लियर है, कैपिटल गेन में आपका टैक्सेबल हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख लेना, ये टू लाख रुपीज़ आप देख पा रहे हैं, टू लाख रुपीज़ आपका टैक्सेबल है। इसके बाद इलस्ट्रेशन नंबर थ्री पे आइए। इलस्ट्रेशन नंबर थ्री यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे सारे के सारे कॉन्सेप्ट इसी के साथ पढ़ेंगे। अखिल एच यू एफ है, सेवेंटी फाइव लाख रुपीज़ यहाँ पे रिसीव होते हैं। कहाँ रिसीव होते हैं? From niece of Akhil. Akhil की जो है नाइस यहाँ पे है, उनके पास से अमाउंट रिसीव होता है। अखिल जो है यहाँ पे करता है एच यू एफ का, लेकिन यहाँ पे कहा गया है कि एच यू एफ जो यहाँ पे अमाउंट रिसीव हो रही है, केस अमाउंट रिसीव हो रही है, वो रिलेटिव के पास से नहीं हो रही है। रिलेटिव की डेफिनेशन में देखिए, H U F and H U F and उसके जो मेंबर है, एच यू एफ एंड उसके मेंबर जो है वो रिलेटिव में है, ठीक है। इसके अलावा कहीं से अगर आपको जो है, अगर आपको जो है अमाउंट रिसीव होता है तो सिंपली वो टैक्सेबल हो जाएगा। तो सिंपली आपको फिफ्टी थाउजेंड लिमिट लग जाएगी, फिफ्टी थाउजेंड से एक्सीड है सेवेंटी फाइव थाउजेंड, तो सेवेंटी फाइव थाउजेंड पूरा टैक्सेबल होगा। देखिए यहाँ पे नाइस जो है वो मेंबर नहीं है, यहाँ पे अखिल मेंबर है, ठीक है, लेकिन अमाउंट कहाँ से रिसीव हुआ? नाइस के पास से। वो नाइस जो है अमाउंट जो है टैक्सेबल हो जाएगा क्योंकि वो एच यू एफ की मेंबर नहीं है। तो सिंपली आप यहाँ पे देखिए सेवेंटी फाइव थाउजेंड टैक्सेबल। इसके बाद यहाँ पे देखिए नीतिशा जो है यहाँ पे कहा गया member of father's H U F, मतलब कि ये मेंबर है, ठीक है, ये मेंबर है, और कह रहे हैं कि ट्रांसफ़र किया है हाउस प्रॉपर्टी किसे, एच यू एफ को, मतलब कि मेंबर ने एच यू एफ को, मेंबर ने एच यू एफ को कुछ ट्रांसफ़र किया है, तो सिंपली वो है एग्जेम्प्ट होता है, ठीक है, वो एग्जेम्प्ट होता है, नील, टैक्सेबिलिटी नील हो जाएगी, एग्जेम्प्ट होता है। इसके बाद mister Akshat receive hundred shares of A limited, यहाँ पे कहा गया from his parent as a gift on occasion twenty fifth marriage anniversary. देखिए मैंने क्लियरली वहाँ पे बताया था कि अगर मैरिज है तो एग्जेम्प्ट होगा, लेकिन मैरिज एनिवर्सरी पे जो है आपको कोई भी अमाउंट रिसीव होता है तो वो एग्जेम्प्ट नहीं है, तो वहाँ पे आपकी फिफ्टी लाख फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ की जो है लिमिट देखी जाएगी। अगर आपको ये गिफ्ट फिफ्टी थाउजेंड को एक्सीड कर गया तो सिंपली आपको जो है यहाँ पे टैक्स पे करना पड़ेगा। तो सिंपली आपका जो है यहाँ पे हंड्रेड शेयर्स रिसीव है हंड्रेड पर हंड्रेड रुपीज़ के हिसाब से, मतलब कि टेन थाउजेंड, तो ये फिफ्टी थाउजेंड से एक्सीड नहीं कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, तो ये टैक्सेबल नहीं है, ठीक है। हंड्रेड इंटू हंड्रेड टेन थाउजेंड, ठीक है, ये टैक्सेबल नहीं है क्योंकि फिफ्टी थाउजेंड के अंदर अंदर है। लेकिन यहाँ पे एक और चीज़ कह दी कि he also receive as jewellery forty five thousand rupees की यहाँ पे फेयर मार्केट वैल्यू है फ्रॉम किसके पास से, नेफ्यू, ठीक है। अब नेफ्यू के पास से जो है रिसीव हुआ है, नेफ्यू जो है रिलेटिव की कैटेगरी में नहीं है, ठीक है, मामा मामी सब आएंगे, लेकिन उससे आगे की यहाँ पे जो है पर्सन जो है उसके आगे के पर्सन जो है वहाँ पे रिलेटिव की कैटेगरी में नहीं आते। तो फोर्टी फाइव थाउजेंड भी आपने रिसीव किया है, फोर्टी फाइव थाउजेंड भी आपने जो है रिसीव किया है। तो टोटल यहाँ पे अमाउंट कितनी हो गई, fifty five thousand. Fifty five thousand मतलब कि फिफ्टी थाउजेंड से एक्सीड कर गया, फिफ्टी थाउजेंड से एक्सीड कर गया, फुल्ली टैक्सेबल, टैक्सेबल, ठीक है। एक और चीज़ यहाँ पे पढ़ानी थी आपको जो है यहाँ पे, ये सबसे पहले देख लो, फुल्ली टैक्सेबल है, ठीक है, फुल्ली टैक्सेबल है। अब ये फोर्थ पॉइंट डिस्कस कर लूँ, उसके बाद एक और चीज़ आपको पढ़ानी है, ठीक है, एक और चीज़ पढ़ानी है। चलिए फोर्थ पॉइंट डिस्कस कर लूँ। यहाँ पे कहा गया किशन जो है यहाँ पे एच यू एफ को गिफ्ट कर रहा है कार। देखिए कार जो है वो आपकी यहाँ पे किसी भी तरीके से कैपिटल असेट नहीं होती, ठीक है। बेसिकली कैपिटल असेट क्या, कार तो प्रॉपर्टी की डेफिनेशन में ही नहीं आती, ठीक है, का प्रॉपर्टी की डेफिनेशन में नहीं आती मतलब कि जितना भी अमाउंट होता है वो यहाँ पे टैक्सेबल नहीं होता, वो यहाँ पे टैक्सेबल नहीं होता है। कार जो है प्रॉपर्टी की डेफिनेशन में ही नहीं आती है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कार जो है प्रॉपर्टी की डेफिनेशन में इंक्लूडेड नहीं है और प्रॉपर्टी की डेफिनेशन में इंक्लूडेड नहीं है, टैक्सेबिलिटी यहाँ पे अराइज नहीं होगी, ठीक है। मैंने आपको जो है मूवेबल प्रॉपर्टी की यहाँ पे डेफिनेशन बताई थी, अगर उसके अलावा कोई भी चीज़ है तो यहाँ पे टैक्सेबल नहीं होगा, ठीक है। अब यहाँ, यहाँ पे जो मैं आपको पॉइंट पढ़ाना चाहता था वो पॉइंट देखिए कौन सा पॉइंट था। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ कि यहाँ पे जो आपको मैंने बताया था कि अगर मनी आपको रिसीव हो रही है फिफ्टी थाउजेंड से एक्सीड नहीं करनी चाहिए, ठीक है। लेकिन ये फिफ्टी थाउजेंड एग्रीगेट बेसिस पे है, बताया था नहीं बताया था भूल गया, लेकिन फिफ्टी थाउजेंड एग्रीगेट बेसिस है मतलब कि पूरे साल का अमाउंट, ठीक है, पूरे साल का अमाउंट जो है वो फिफ्टी थाउजेंड से एक्सीड नहीं करना चाहिए। लेकिन जब मैं इमूवेबल प्रॉपर्टी की बात करता हूँ तो ये फिफ्टी थाउजेंड जो है अमाउंट, ये फिफ्टी थाउजेंड जो अमाउंट है ये पर प्रॉपर्टी आपको मिलता है, ठीक है, पर प्रॉपर्टी मतलब कि एक प्रॉपर्टी परचेस करिए इमूवेबल प्रॉपर्टी, ठीक है, विदाउट कंसिडरेशन या फिर इनएडिक्वेट कंसिडरेशन है तो सिंपली आपको जो है यहाँ पे इनएडिक्वेट कंसिडरेशन में नहीं, इनएडिक्वेट कंसिडरेशन में आपको जो है लिमिट दे रखी है। विदाउट कंसिडरेशन अगर आप रिसीव करते हैं तो ये फिफ्टी थाउजेंड जो है, फिफ्टी थाउजेंड जो है वो पर प्रॉपर्टी देखा जाएगा, ठीक है, पर प्रॉपर्टी आपका जो है ये लिमिट देखा जाएगा। तो इमूवेबल प्रॉपर्टी है फिफ्टी थाउजेंड पर प्रॉपर्टी देखा जाएगा, लेकिन मनी है तो फिफ्टी थाउजेंड एग्रीगेट बेसिस पे देखा जाता है, जैसे कि हमने इस क्वेश्चन में करा, ठीक है, एग्रीगेट बेसिस पे ही हमने देखा। यहाँ पे आप देख सकते हैं टेन थाउजेंड रिसीव हुआ प्लस फोर्टी फाइव थाउजेंड, तो एग्रीगेट लिया हमने टोटल फिफ्टी फाइव थाउजेंड, एक्सिड कर गया, फुल्ली टैक्सेबल, ठीक है, एग्रीगेट लिया। इसके बाद इलुस्ट्रेशन नंबर फोर पे आइए, इंपॉर्टेंट है, इसके बाद ख़त्म करते हैं इस चैप्टर को, ठीक है। यहाँ पे देख लीजिए इलुस्ट्रेशन नंबर फोर, यहाँ पे कहा गया मिस्टर हरी जो है वो यहाँ पे डीलर है, किसके, बिल्डिंग के, मतलब कि एक तरीके से बिल्डर है, ठीक है। तो यहाँ पे कहा गया है, सॉरी डीलर है, डीलर है, ओके डीलर है, मतलब कि बिल्डिंग परचेस करना सेल करना उनका स्टॉक इन ट्रेड है, ओके जी। इसके बाद कह रहा है कि यहाँ पे जो है his business In the course of his business to his Rajesh, इनके फ्रेंड है राजेश, राजेश जो है वो डीलर है ऑटोमोबाइल्स में, ठीक है। उन्हें जो है एक बिल्डिंग सोल्ड करी है, कितने में, यहाँ पे कहा गया कि फोर नाइन्टी लाख रुपीज़, ठीक है, कब, फर्स्ट जैन 2023 को, ठीक है। When the stamp duty value जो है one lakh fifty, one hundred fifty lakh rupees थी, स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू जो है वो 150 लाख रुपीज़ थी, ठीक है, और 90 लाख रुपीज़ में हमने डिसाइड किया, मतलब कि 90 लाख रुपीज़ में उन्होंने सोल्ड करी है। ओके, इसके बाद कहा है कि एग्रीमेंट जब एंटर हुआ, जब हमने एग्रीमेंट किया, मिस्टर हरी और मिस्टर राजेश ने एग्रीमेंट करा, तब उस एग्रीमेंट में यहाँ पे जो है, एग्रीमेंट में जो है यहाँ पे स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू, जब एग्रीमेंट हुआ, एग्रीमेंट कब हुआ, फर्स्ट सितंबर को, तो फर्स्ट सितंबर को एग्रीमेंट हुआ, तब स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू जो है वो हो गई थी 140 लाख रुपीज़, ठीक है। और कहा गया mister Hari has receive a down payment, down payment भी यहाँ पे रिसीव किया गया है मिस्टर हरी ने, कितना अमाउंट, कितना amount, four fifteen lakh rupees, fifteen lakh rupees यहाँ पे डाउन पेमेंट रिसीव हुआ, लेकिन किससे, क्रॉस चेक से। और याद रहे क्रॉस चेक जो है स्पेसिफाइड मोड नहीं है, ठीक है। स्पेसिफाइड में मैंने मोड बताए थे, आरटीजीएस है, डेबिट कार्ड है, क्रेडिट कार्ड है, एन निफ्ट है, ठीक है। भीम आप जो है ऐप जो है भीम पे जो है आप वो कर सकते हैं, लेकिन क्रॉस चेक वो आपका स्पेसिफाइड मोड नहीं है। इसका कॉन्सेप्ट क्या है अभी देखते हैं। इसके बाद कहा गया कि on the from Rajesh on the date of agreement, discuss the taxability. आपको यहाँ पे टैक्सेबिलिटी यहाँ पे uh, बतानी है। Assume that mister Hari has purchase building 75 lakh rupees में। यहाँ पे कहा गया कि जो मिस्टर हरी ने ये जो 90 लाख रुपीज़ में किसे सेल करा है, राजेश को ये प्रॉपर्टी सेल करी है, वो प्रॉपर्टी मिस्टर हरी ने 75 लाख रुपीज़ में परचेज करी थी, ठीक है। तो 75 लाख रुपीज़ में परचेज करी थी, 90 लाख में बेच दिया, ठीक है। अब यहाँ पे पूछा है कि आपको जो है, आपको जो है यहाँ पे टैक्सेबिलिटी बतानी है मिस्टर हरी के केस में और मिस्टर राजेश दोनों के केस में। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले ये इतनी की बात करी, इतने क्वेश्चन की बात करी जाए तो यहाँ पे सिंपली समझो कि मिस्टर हरी जो है वो बिल्डिंग सेल कर रहे हैं और उनका ये बिजनेस है, तो सिंपली ये बिजनेस है तो उनके लिए वो पीजीबीपी इनकम है, तो पीजीबीपी में टैक्सेबल होगा, ठीक है। पीजीबीपी में उनके लिए ये टैक्सेबिलिटी आएगी, ठीक है। और याद रहे ये जो पीजीबीपी है और कोई भी है, यहाँ पे जो है आपको प्रोविजन सेम देखने को मिलता है, प्रोविजन सेम देखने को मिलता है। अभी हम देखते हैं कि देखिए सबसे पहले तो हमें यहाँ पे ये देखना है कि आपको जो डाउन पेमेंट रिसीव होता है, डाउन पेमेंट रिसीव होता है वो किससे रिसीव होता है, मतलब कि आपको डाउन पेमेंट जो है रिसीव होता है कोई स्पेसिफाइड, स्पेसिफाइड मोड से, ठीक है। कोई स्पेसिफाइड मोड से अगर आप जो है डाउन पेमेंट रिसीव करते हैं तो उस टाइम पे आपको जो है, उस टाइम पे आपको जो है जो एग्रीमेंट की डेट होती है, जो एग्रीमेंट की डेट होती है, ठीक है, एग्रीमेंट की जो डेट होती है उस डेट पे आपकी जो स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू है, स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू उस डेट को जो है फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन मान लिया जाता है। लेकिन अगर अदर देन, अदर देन अगर आप जो है specified mode, other than specified mode में अगर आपने जो है पेमेंट किया, ठीक है, तो वहाँ पे आपको जो है कॉन्ट्रैक्ट जब हुआ था उस डेट को, उस डेट को जो है आपकी एफ एम वी कितनी थी उसे जो है आपको compulsory as a full value of consideration मानना पड़ेगा। तो यहाँ पे देखो फिफ्टीन लाख पेमेंट हुआ है, फिफ्टीन लाख रुपीज़ पेमेंट हुआ है, लेकिन किस में, क्रॉस चेक में, मतलब कि स्पेसिफाइड मोड नहीं है। अगर स्पेसिफाइड मोड नहीं है तो कॉन्ट्रैक्ट जब हुआ था उस टाइम पे, मतलब कि ये जो आपके सेल, ये जो आपका हुआ उस टाइम पे आपका जो है अमाउंट कितना था स्टैम्प ड्यूटी का, फिफ्टीन लाख रुपीज़, ठीक है। अगर यही, यही बात यहाँ पे स्पेसिफाइड मोड में पेमेंट हुई होती है फिफ्टीन लाख, तो सिंपली हम जो है एग्रीमेंट की डेट के जो हिसाब से स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू है वो लेते। तो यहाँ पे एग्रीमेंट की डेट के हिसाब से स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू है वन हंड्रेड फोर्टी लाख, ठीक है। तो यहाँ पे वन हंड्रेड फोर्टी लाख नहीं ले पाएंगे क्योंकि आपने जो है other than specified mode payment किया है। तो वन हंड्रेड फिफ्टी आपका लाख रुपीज़ यहाँ पे आपका जो है आपका फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन बन जाएगा। तो फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन कितना है, वन हंड्रेड फिफ्टी। आपने जो है पेमेंट यहाँ पे मिस्टर राजेश के लिए, मिस्टर, सॉरी मिस्टर हरी के लिए, मिस्टर हरी के लिए यहाँ पे देखो फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन यहाँ पे कितना है वन फिफ्टी। यहाँ पे सिंपली आपको एक प्रोविजन लगानी होती है कि आपका जो है यहाँ पे कंसिडरेशन जो है सेल वैल्यू, आपकी जो है यहाँ पे अमाउंट है, समझो तो फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन हमने जो है यहाँ पे आपका कंसिडर किया है। देखिए यहाँ पे बड़े ध्यान से, फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन जो है, फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन जो है यहाँ पे आपका वन फिफ्टी, वन फिफ्टी लिया गया है। लेकिन यहाँ पे भी आपको एक चीज़ देखनी होती है कि आपका जो सेल हुआ है, सेल हुआ है वो सेल का आपको जो है अमाउंट, सेल वैल्यू जो है इससे कम है। अगर स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू जो हमने ये कंसीडर की है इससे कम है। सेल वैल्यू कितनी है, सेल वैल्यू कितनी है, नाइन्टी लाख, नाइन्टी लाख है, ये लाख में रुपीज़ है, नाइन्टी लाख रुपीज़ है, ठीक है। तो नाइन्टी लाख रुपीज़ स्टैम्प ड्यूटी से कम है तो इंटू वन हंड्रेड टेन परसेंट करना है, ठीक है, इंटू वन हंड्रेड टेन परसेंट। तो यहाँ पे ninety into one hundred ten percent किया तो नाइन्टी नाइन लाख रुपीज़ आ रहा है, ठीक है, नाइन्टी नाइन लाख रुपीज़ आ रहा है। तो ऑब्वियसली ये अभी भी कम है, तो यहाँ पे जो है आपकी स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू ज़्यादा है तो उसे ही कंसिडर करना है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है वन फिफ्टी लाख रुपीज़ को, वन फिफ्टी लाख रुपीज़ को जो है as a full value of consideration यहाँ पे लेंगे और आपका जो है यहाँ पे कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन मतलब कि माइनस कर देंगे आपकी जो परचेज प्राइस है। तो वन फिफ्टी लाख रुपीज़ में आपको पड़ा है। और मिस्टर हरी की बात करें तो उन्होंने ये हाउस कब कितने में परचेज किया था, सेवेंटी फाइव लाख रुपीज़ में, मतलब कि ये वन फिफ्टी में से सेवेंटी फाइव माइनस कर देंगे, बाकी का आपका जो है टैक्सेबल अमाउंट आ जाएगा सेवेंटी फाइव लाख रुपीज़। किसके लिए, मिस्टर हरी के लिए। किसके लिए, मिस्टर हरी के लिए यहाँ पे टैक्सेबल अमाउंट आ गया, क्लियर है, ये आपका पीजीबीपी की बात है। इसके बाद यहाँ पे आमने सामने बात करनी है तो मिस्टर राजेश की भी बात करें तो मिस्टर राजेश ने परचेज करा है। मिस्टर राजेश ने कितने में परचेज करा है, 90 लाख रुपीज़ में आपने परचेज करा है। उस टाइम पे स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू कितनी थी, 150 लाख रुपीज़, ठीक है। अब यहाँ पे मिस्टर राजेश के हिसाब से देखो, मिस्टर राजेश परचेज कर रहा है, मिस्टर राजेश परचेज कर रहा है, अदर सोर्स के अंदर आएगा, ठीक है, अदर सोर्स के अंदर आएगा। और याद कीजिए इमूवेबल प्रॉपर्टी अगर आप परचेज कर रहे हो इनएडिक्वेट कंसिडरेशन पे, इनएडिक्वेट कंसिडरेशन पे इमूवेबल प्रॉपर्टी परचेज कर रहे हो तो सिंपली आपको यहाँ पे देखना है, सिंपली यहाँ पे आपको देखना है कि क्या बेनिफिट कितना हो रहा है, मतलब कि आपकी जो है यहाँ पे वैल्यू कितनी है और उसमें से आपने परचेज कितने में किया, ठीक है, बेनिफिट कितने में हो रहा है। और प्लस आपको जो है यहाँ पे लिमिट देखनी है 50,000 और 10% ऑफ कंसिडरेशन, ठीक है, 10% ऑफ कंसिडरेशन। तो यहाँ पे कंसिडरेशन 90 लाख है, मतलब कि 10% मतलब कि 9 लाख रुपीज़, 9 लाख रुपीज़ आपका जो है यहाँ पे कंसिडरेशन। इन दोनों में से हायर कितना है, 9 लाख रुपीज़। तो यहाँ पे कहा गया है कि जो आपका बेनिफिट है वो 9 लाख रुपीज़ से ज़्यादा नहीं जाना चाहिए, अगर गया तो टैक्सेबल हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखो बेनिफिट कितना हुआ है, 150 लाख रुपीज़ लेना है स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू, 90 लाख में आपने परचेज कर लिया, ठीक है, 90 लाख में आपने परचेज कर लिया, बेनिफिट कितना हो रहा है, 150 माइनस 90, 60 लाख, 60 लाख का बेनिफिट हो रहा है। हमने लिमिट कितनी रखी है, लिमिट 9 लाख की। अगर 60 लाख 9 लाख से ज़्यादा है, 60 लाख फुल्ली, 60 लाख जो है फुल्ली टैक्सेबल हो जाएगा, ठीक है, 60 लाख फुल्ली टैक्सेबल हो जाएगा। देखिए यहाँ पे 60 लाख और यहाँ पे 75 लाख। हरी की बात करी जाए तो 75 लाख उसके लिए टैक्सेबल है पीजीबीपी में, और मिस्टर राजेश की बात करी जाए तो यहीं पे अदर सोर्स में 60 लाख रुपीज़ टैक्सेबल होगा, ठीक है। यहाँ पे इसके बाद कहा गया कि अगर, अगर यहाँ पे क्वेश्चन दूसरा पूछा गया, would your answer be different if Hari जो है वो share broker instead of property dealer, मतलब कि अगर शेयर ब्रोकर होता मिस्टर हरी तो क्या आपका आंसर डिफरेंट होता? देखिए अमाउंट डिफरेंट नहीं होता, अमाउंट तो हमारे यही रहना है, क्योंकि प्रोविजन पीजीबीपी और अदर सोर्स में ये जो इमूवेबल प्रॉपर्टी से रिलेटेड है वो प्रोविजन दोनों सेम है। लेकिन जवाब यहाँ पे आंसर कहाँ पे डिफरेंट होता, आंसर डिफरेंट होता जब यहाँ पे हम पीजीबीपी पीजीबीपी कर रहे हैं, वहाँ पे हम जो है कैपिटल गेन आपका जो है यहाँ पे आ, निकल के आता, ठीक है। इमूवेबल प्रॉपर्टी आप सेल करते हो, ठीक है, तो मैंने कहा था कि इमूवेबल प्रॉपर्टी अगर सेल करते हो कैपिटल गेन निकल के आएगा, तो यहाँ पे बस वो 75 लाख रुपीज़ ही आएगा, लेकिन यहाँ पे हम नाम दे देंगे कैपिटल गेन का, ठीक है। वहाँ पे हम पीजीबीपी नाम देते थे क्योंकि उसका बिजनेस ही था तो बिजनेस इनकम नाम देते थे। यहाँ पे अगर आप उसका बिजनेस नहीं कर रहे हो, ठीक है, आपने ऐसे ही बेचा है, तो यहाँ पे कैपिटल गेन निकल के आएगा, अमाउंट वही रहेगा, कैलकुलेशन वही रहेगी। और मिस्टर हरी राजेश के लिए तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो तो परचेजर है, परचेजर है मतलब कि अदर सोर्स में उनके लिए टैक्सेबल है ना, होना ही है, ठीक है। सेलर चाहे कोई भी हो, परचेजर के लिए तो अदर सोर्स के लिए यहाँ पे टैक्सेबल रहेगा, ठीक है।
इसके बाद इलस्ट्रेशन फाइव की बात करूँ, फटाफट यहाँ पे इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश करूँगा। इलस्ट्रेशन फाइव में जो है अगर एनहेंस कंपनसेशन की बात करी जाए तो एनहेंस कंपनसेशन की प्रोविजन सुन लीजिए। एनहेंस कंपनसेशन जब आपको रिसीव होता है उस टाइम पे जो है आपका टैक्सेबल होता है। यहाँ पे ये नहीं देखा जाता कि किस ईयर का है, ठीक है। एनहेंस कंपनसेशन में कभी भी ईयर नहीं देखा जाता है, आपको सिंपली अमाउंट देखी जाती है। अगर इस ईयर में जितनी भी अमाउंट, चाहे वो प्रीवियस ईयर की है उससे प्रीवियस ईयर की है, वो नहीं देखा जाएगा। आपको सिंपली यहाँ पे ये देखना है कि आपको प्री जो है प्रीवियस ईयर में अमाउंट कितनी रिसीव हुई है, ठीक है। असेसमेंट ईयर प्रीवियस ईयर आपको अमाउंट टोटल कितनी रिसीव हुई है। तो टोटल यहाँ पे आपको यहाँ पे कहा गया कि एनहेंस कंपनसेशन जो है वो रिसीव है कितना, आपको रिसीव कितना हुआ है, five lakh rupees, five lakh rupees taxable होगा। हमें यहाँ पे ये देखना ही नहीं है कि बाइफर्केशन देखना ही नहीं है कि फाइव लाख रुपीज़ किस तरीके से और कौन से ईयर का है। एनहेंस कंपनसेशन में कितना अमाउंट आपका जो प्रीवियस ईयर है उसमें टोटल कितना अमाउंट रिसीव हुआ वही देखना है। उसमें आपको फिफ्टी परसेंट डिडक्शन मिल जाएगा, फिफ्टी परसेंट टैक्सेबल है जो मैंने बताया था, ठीक है। तो फाइव लाख रुपीज़ आपका टैक्सेबल हो जाएगा, फिफ्टी परसेंट डिडक्शन मिल जाएगा, ओके। तो यहाँ पे एनहेंस कंपनसेशन में डेट वगैरह ईयर वगैरह कुछ भी नहीं देखना है, ठीक है, कुछ भी नहीं देखना है। इसके बाद यहाँ पे जो है ये तो आप खुद कर सकते हो, रेंटल इनकम है, आपको जो है यहाँ पे सिंपली कौन से हेड में जाएगा वो इन्फॉर्मेशन पूछी गई, तो सारे हेड करने के बाद आपको जो है सिंपली यहाँ पे आ जाना है, ओके। इसके बाद यहाँ पे ये भी बता दूँ, कहा गया है कि one lakh twenty thousand rupees का जो है गिफ्ट रिसीव हुआ है फ्रॉम नॉन रिलेटिव। यहाँ पे कहा गया है कि by Raj on the occasion of marriage of son, son की मैरिज है। मैंने कहा था पेरेंट्स को अगर कुछ भी अमाउंट रिसीव होता है तो फिफ्टी फिफ्टी थाउजेंड से ज़्यादा रिसीव नहीं होना चाहिए, क्योंकि इनके लिए एग्जाम्प्ट नहीं है। जिनका मैरिज है उन्हें जो है कोई गिफ्ट रिसीव हो रहा है तो एग्जाम्प्ट है, ठीक है। पेरेंट्स के लिए किसी भी तरीके की यहाँ पे एग्जाम्पशन नहीं है, उन्हें फिफ्टी थाउजेंड से ज़्यादा अगर रिसीव हुआ है तो सिंपली फुल्ली टैक्सेबल आ जाएगा, तो फुल्ली टैक्सेबल। इसके बाद एनहेंस कंपनसेशन रिसीव हुआ है नाइन्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ का, और कहा गया कि for acquisition of urban land, यहाँ पे कहा of which forty percent related to previous year. यहाँ पे मैंने कहा था एनहेंस कंपनसेशन में किसी भी तरीके का ईयर जो है वो इग्नोर होता है, आपको अमाउंट कितना रिसीव हुआ है सिंपली वही देखना है। प्रीवियस ईयर में अमाउंट कितना रिसीव हुआ है ninety six thousand, fifty percent deduction मिल जाएगा, बाकी का टैक्सेबल। तो ninety six thousand minus fifty percent forty eight thousand वो टैक्सेबल हो जाएगा, बाकी काम खत्म। एनहेंस कंपनसेशन में डेट नहीं देखना है, ठीक है। Question number three, question number three भी एनहेंस कंपनसेशन से रिलेटेड है। फाइव लाख रुपीज़ आपको एनहेंस कंपनसेशन रिसीव हुआ और उसका बाद उसके बाइफर्केशन दी गई कि कौन से ईयर का कितना अमाउंट है। मैंने वही कहा कि एनहेंस कंपनसेशन में कोई भी ईयर देखने का नहीं होता है। प्रीवियस ईयर में आपको टोटल अमाउंट कितना रिसीव हुआ है फाइव लाख, फाइव लाख में आपको फिफ्टी थाउजेंड, फिफ्टी परसेंट का डिडक्शन मिल जाएगा, बाकी का अमाउंट टैक्सेबल, बाकी का अमाउंट टैक्सेबल, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आंसर में याद रखिए प्रोविजन पहले लिखेंगे, इसके बाद कैलकुलेशन, ठीक है। इसके बाद question number four, question number four, cash gift receive हुआ फिफ्टी वन थाउजेंड का फ्रॉम हर फ्रेंड, फ्रेंड के पास से जो है यहाँ पे आपको जो है कैश गिफ्ट रिसीव हुआ। ओकेशन ऑफ यहाँ पे कहा, कहा गया है कि वेडिंग यहाँ पे है, लेकिन यहाँ पे कहा गया है कि एनिवर्सरी सिक्सटी ईयर की जो है एज है और यहाँ पे ट्वेंटी फिफ्थ एनिवर्सरी यहाँ पे कहा गया है। तो एनिवर्सरी पे कोई भी अमाउंट रिसीव होता है सिंपली वहाँ पे एग्जाम्पशन कोई नहीं मिलता और फिफ्टी थाउजेंड का आपको फिफ्टी थाउजेंड तक का आपको जो है यहाँ पे डिडक्शन मिलता है, ठीक है। मैरिज है तो आपको एग्जाम्पशन मिलेगा, मैरिज नहीं है तो फिफ्टी थाउजेंड का तक का जो है लिमिट है। तो फिफ्टी थाउजेंड से एक्सीड कर गए आपकी जो है अमाउंट टैक्सेबल हो जाएगी, फिफ्टी वन थाउजेंड टैक्सेबल, ठीक है। तो फिफ्टी वन थाउजेंड जो है यहाँ पे नॉन रिलेटिव के पास है, चार्जेबल टू टैक्स। इसके बाद कहा गया है कि यहाँ पे जो अबो ऑन अबो ओकेशन जो यहाँ पे कहा गया है कि डायमंड नेकलेस जो है worth two lakh rupees present by her sister living in Dubai. तो मैंने यहाँ पे कहा था कि अगर रिलेटिव के पास से, रिलेटिव के पास से सिस्टर ब्रदर पेरेंट्स, ठीक है, वहाँ से अगर कोई अमाउंट रिसीव होता है, कोई गिफ्ट रिसीव होता है, सिंपली वो टैक्सेबल नहीं है, एग्जेम्प्ट है, ठीक है। तो ये चीज़ एग्जेम्प्ट है आपके लिए, यहाँ पे कोई टैक्सेबल नहीं है। इसके बाद यहाँ पे कहा गया when she celebrate her daughter's wedding, wedding यहाँ पे सेलिब्रेट हो रही थी, हर फ्रेंड असाइन इन हम यहाँ पे हेमाली नाम दे रखा है, फेवर फिक्स्ड डिपॉजिट जो है यहाँ पे by held by the said friend in schedule bank, the value of fixed deposit and accrue interest on the said date या फिफ्टी टू थाउजेंड यहाँ पे इंटरेस्ट जो है आपको रिसीव हो रहा है, ठीक है। ये जो फिक्स्ड डिपॉजिट है यहाँ पे कहा गया है कि ये जो हमने करवाया इंटरेस्ट रिसीव हो रहा है फिफ्टी टू थाउजेंड। तो यहाँ पे तो आप फिफ्टी थाउजेंड की लिमिट ऑलरेडी एक्सेप्ट कर सके हैं, ठीक है, फिफ्टी थाउजेंड की लिमिट ऑलरेडी एक्सीड कर चुके हैं। तो यहाँ पे अगर और भी कोई गिफ्ट मिलता है तो वो तो सीधे सीधे टैक्सेबल हो जाएगा। तो टैक्सेबिलिटी कहाँ पे अराइज होगी, यहाँ पे फिफ्टी वन थाउजेंड और प्लस फिफ्टी टू थाउजेंड, ये टोटल अमाउंट पे आपका जो है पेमेंट करना पड़ेगा, टैक्स यहाँ पे बढ़ेगा, ठीक है। यहाँ पे मैंने कहा था कि अगर मनी रिसीव हो रहा है तो यहाँ पे सिंपली आपको पूरे साल की यहाँ पे अमाउंट देखी जाएगी, ठीक है। पूरे साल की फिफ्टी थाउजेंड है, एग्रीगेट यहाँ पे फिफ्टी थाउजेंड मिलती है, मतलब कि फिफ्टी वन थाउजेंड और फिफ्टी टू थाउजेंड पूरा अमाउंट फिफ्टी थाउजेंड से एक्सीड कर गया, पूरा अमाउंट टैक्सेबल है, ठीक है। तो टोटल लगा लेना, वो पूरे का पूरा टैक्सेबल हो जाएगा, ठीक है। वो टोटल यहाँ पे आप जो है यहाँ पे देख सकते हैं टोटल लगाया गया, ठीक है। इसके बाद आपका question number five, question number five question कहता है कि यहाँ पे मिस्टर बी जो है ट्रांसफ़र कर रहे हैं फाइव हंड्रेड शेयर्स किसे, यहाँ पे कोई कंपनी है एम एस बी कंपनी को, और कहा गया है कि ये जो शेयर्स है वो उनकी जो मार्केट प्राइस है फाइव लाख रुपीज़ है, लेकिन ट्रांसफ़र कितने में किए, थ्री लाख रुपीज़, मतलब कि इनएडिक्वेट कंसिडरेशन मूवेबल प्रॉपर्टी की केस में। याद कीजिए प्रोविजन कौन सी है, फिफ्टी थाउजेंड, ठीक है। फेयर मार्केट वैल्यू जो है फिफ्टी थाउजेंड से एक्सीड कर गई तो सिंपली आपको जो है पूरे जो आपका बेनिफिट होता है थ्री लाख और फाइव लाख दोनों का डिफरेंस कितना है टू लाख, ये टू लाख रुपीज़ आपका बेनिफिट है, फुल्ली टैक्सेबल हो जाएगा, ठीक है। टू लाख फिफ्टी थाउजेंड से एक्सीड कर रहा है, ठीक है, फिफ्टी थाउजेंड से अगर एक्सीड कर रहा है पूरा टैक्सेबल हो जाएगा। तो यहाँ पे सिंपली आपको यहाँ पे आगे भी कहा है कि इंडेक्स कॉस्ट जो है acquisition of shares mister B Computed at four lakh forty five thousand और ट्रांसफ़र जो है यहाँ पे एस टी टी यहाँ पे नॉट सब्जेक्ट टू मैटर यहाँ पे जो है यहाँ पे एस टी टी जो है पे करने को नहीं है, इस तरीके से कहा गया। और आपको कहा गया कि मिस्टर बी और मिस्टर एम एस बी जो आपकी कंपनी है उसके हाथ में किस तरीके से टैक्सेबिलिटी आएगी। तो मिस्टर बी के हाथ में तो देखो, मिस्टर बी के हाथ में तो यहाँ पे सीधे सीधे कैपिटल गेन आएगा। मिस्टर बी यहाँ पे जो है उनके बिजनेस के अलावा कोई भी चीज़ सेल करते हैं तो कैपिटल गेन आएगा। और मिस एम एस बी जो आपको परचेज कर रहे हैं तो परचेजर के लिए तो है अदर हेड आपके लिए है जो हम ये पढ़ रहे हैं। तो एम एस बी के लिए, कंपनी के लिए हम सबसे पहले देख लेते हैं। कंपनी के लिए जो है यहाँ पे उन्होंने फाइव लाख रुपीज़ की जो सेल्स प्राइस है थ्री लाख रुपीज़ में परचेज कर ली, मतलब कि बेनिफिट कितना हुआ टू लाख रुपीज़, ठीक है। एज पर प्रोविजन फिफ्टी थाउजेंड से एक्सीड नहीं करना चाहिए था, तो फिफ्टी थाउजेंड से एक्सीड कर गया, तो यहाँ पे बी लिमिटेड जो बी कंपनी लिमिटेड है उनके लिए टैक्सेबिलिटी टू लाख पे आएगी, ठीक है। ये बी लिमिटेड की बात कर दी। अब मिस्टर बी की बात करें तो उनके लिए कैपिटल गेन आएगा। कैपिटल गेन में जो है आप पढ़ते हैं यहाँ पे कि आपका जो है वैल्यू लिया जाता है, आपका जो है कॉस्ट इंडेक्स, इंडेक्सेशन कॉस्ट लिए जाते हैं फोर लाख फोर्टी फाइव थाउजेंड है। और आपकी जो है यहाँ पे मार्केट वैल्यू फुल कंसिडरेशन कितना है, फुल वैल्यू आपकी फाइव लाख रुपीज़, तो फाइव लाख रुपीज़ आपकी यहाँ पे वैल्यू है और इंडेक्सेशन कॉस्ट है फोर लाख फोर्टी फाइव थाउजेंड। तो यहाँ पे आपका यहाँ पे आंसर आता है five lakh minus four lakh forty five thousand, यहाँ पे आंसर आता है fifty five lakh, fifty five thousand. तो ये आपकी टैक्सेबिलिटी मिस्टर बी के हाथ में आ जाएगी, मिस्टर बी के हाथ में फिफ्टी फाइव थाउजेंड। ये जो चीज़ है ये कैपिटल गेन में पढ़ते हैं आप, ठीक है, तो वहाँ पे ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग होगी। इसके बाद यहाँ पे कहा गया mister C is a employ employed in company, taxable salary income जो है उनकी फाइव लाख रुपीज़ है। He receive cash gift one lakh rupees from Atma charitable trust. Charitable trust, trust के पास से कोई भी अमाउंट रिसीव होता है टैक्सेबल नहीं है जी। इसके बाद यहाँ पे क्वेश्चन ख़त्म। तो आपका इसी से इसी के साथ जो है पूरे का पूरा चैप्टर ख़त्म होता है।